हे एवरीवन, मैं हूं गौरव मिश्रा और आप सभी का स्वागत करता हूं Magnet Brains के एक बिल्कुल ही नए सेशन के अंदर। और आज के सेशन में हम क्लास 11th के मैथ्स को और आगे बढ़ाने वाले हैं और इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर हम क्लास 11th के मैथ्स के चैप्टर नंबर 3 यानी कि जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है उसके बेहद ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि है आपका values of trigonometric function at allied angle, इसको करने वाले हैं डिस्कस। इस वीडियो में आपको मैं समझाऊंगा कि allied angles होते कैसे हैं, ये क्या होते हैं, कैसे इनकी वैल्यूज निकालते हैं और कैसे ये कॉन्सेप्ट जो है बहुत तगड़ा करना जरूरी है जिससे आप ट्रिग्नोमेट्री के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कर पाओ। मैं अगर आपको ईमानदारी से बताऊं तो ये वो कॉन्सेप्ट है जिसको अगर आपने नहीं सीखा तो आने वाले ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चंस आपसे बिल्कुल भी नहीं बनेंगे। जैसे कि स्टार्टिंग में हमने साइन ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन सीखा था कि कहां पॉजिटिव कहां नेगेटिव, अगर वो नहीं सीखते तो वो क्वेश्चन नहीं बनते। सिमिलरली अगर आप ये allied angles वाली चीजें नहीं सीखोगे ना तो ट्रिग्नोमेट्री के आगे की चीजें आप बिल्कुल भूल जाओ, आपको कुछ नहीं समझ में आएगा। तो वीडियो का इंपॉर्टेंस जो है बहुत ज्यादा है यहां पे, इस बात को आप समझ लीजिए। और अगर अभी तक आपने क्लास 11th के मैथ्स के वीडियोस देखना चालू नहीं किए हैं तो Magnet Brains पे और इसी वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्लास 11th के मैथ्स के प्लेलिस्ट की लिंक मिलेगी, उस पे आप क्लिक करिए, आपके सामने क्लास 11th की मैथ्स की प्लेलिस्ट खुल जाएगी। जो भी वीडियो आपने नहीं देखी है उसको जरूर आप देखिएगा, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, आपकी अंडरस्टैंडिंग बहुत ज्यादा अच्छी होगी। बाकी ये तो आप जानते ही हो कि Magnet Brains वो प्लेटफॉर्म है जहां पे एजुकेशन कंप्लीटली फ्री है, यानी कि यहां पे दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद बाकी चैप्टर्स पढ़ने के लिए आपको कोई भी पेमेंट देने की जरूरत नहीं पड़ती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को और देखते हैं कि क्या-क्या allied angles होते हैं और कैसे-कैसे हमें इन्हें पढ़ना है। तो सबसे पहला जो अलाइड एंगल होता है वो होता है value of trigonometric function at minus x. यानी कि यहां पे मैं बात कर रहा हूं कि आपके पास जो एंगल है आज वो एंगल प्लस नहीं है, आज वो एंगल माइनस है। आज वो एंगल क्या है आपके पास, एंगल है माइनस एक्स। अब देखिए इसका डिस्कशन कर लेंगे हम, कोई दिक्कत की बात नहीं, बहुत आसानी से कर लेंगे इनफैक्ट इसका डिस्कशन। आपको पहले समझने की जरूरत है कि माइनस एक्स का मतलब क्या है। तो देखो यहां पे एंगल डिग्री में ले लो या रेडियन में ले लो, जो आपका मन वो कर लो, कोई तनाव की बात नहीं है, किसी में भी ले लो। पर हां एग्जाम में जो क्वेश्चन आएंगे वहां पे रेडियन में आते हैं, इसीलिए आदत रखिएगा कि आपके जो एंगल्स लेने की आदत हो वो रेडियन में हो तो अपन फायदे में रहेंगे, अभी इतना कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ध्यान से समझना मैं क्या समझाना चाहता हूं। जैसे कि आपसे कभी किसी ने बोला कि मुझे जो है साइन 30 डिग्री की वैल्यू बताओ, तो आप बोलोगे अच्छा साइन 30 डिग्री की वैल्यू, साइन 30 डिग्री की वैल्यू तो वन बाई टू होती है, कर दोगे ना आंसर, कोई बड़ी बात नहीं है। पर यहीं पे अगर आपने, आपसे किसी ने पूछा कि हमें ना साइन माइनस थर्टी डिग्री की वैल्यू बताओ, तो आप जो है यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगा दोगे कि यार माइनस थर्टी डिग्री की वैल्यू तो हमको नहीं मालूम, आज तक तो हमने सीखी नहीं। हाँ, हमने ये जरूर सीखी है कि sine thirty degree one by two होता है। तो इसको कैसे निकाले, यही हमें कौन सिखाता है, यही हमें अलाइड एंगल सिखाता है। इसीलिए मैंने क्या करा है, यहां पे एंगल के सामने माइनस लगाया है कि आपको ये माइनस के लिए आंसर निकाल के देगा। जैसे कि एक और बात सुन लो, मान लो मैंने यहां पे लिखा कि cos 60 डिग्री जो होता है, तो आप बोलेंगे सर वन बाई टू होता है। हाँ भाई वन बाई टू होता है। वहीं पे मैं आपसे सवाल पूछ लूं कि मुझे cos of minus sixty degree बताओ, तो आप अगेन बोलोगे सर हमें कैसे मालूम कि माइनस सिक्सटी डिग्री क्या होता है, हमने आज तक नहीं पढ़ा। सिर्फ साइन कॉस में ऐसा नहीं होता, बाकी जितने भी रेशियो हैं सब में ऐसा होता है। जैसे कि आपसे सवाल पूछा गया कि हमें tan 45 डिग्री बताओ, तो आपने बोला tan 45 डिग्री, लो भाई वन होता है। पर वहीं किसी ने सवाल पूछ लिया, अच्छा तो tan माइनस फोर्टी फाइव डिग्री बताओ, तो आप बोलोगे लो यार ये तो हमको मालूम नहीं। तो ये समस्या होती है जिसको हमें सीखना है माइनस एक्स की मदद से। अब चलो मैं सिखाता हूं आपको, बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत आसानी से याद होगा। ध्यान से मेरी बातें सुनना, एकदम ध्यान से, पूरा फोकस रखो। तो सर ने क्या बातें बोली, सर ने अभी तक ये बातें बोली है कि जो एंगल माइनस में है उनका क्या। सो सुनिएगा, तो हमारे पास एक बहुत बेसिक और फंडामेंटल रूल है, बहुत बेसिक, कि अगर साइन के अंदर एंगल नेगेटिव में है, अगर साइन के अंदर एंगल नेगेटिव में है तो नेगेटिव बाहर आ जाएगा। नेगेटिव क्या आ जाएगा बच्चों, बाहर आ जाएगा। यानी कि साइन ऑफ माइनस एक्स जो है आपके सामने बन जाएगा माइनस साइन एक्स। क्या बन जाएगा, माइनस साइन एक्स बन जाएगा। याद रहेगा, सबसे इंपॉर्टेंट है, इसको आपको याद रखना ही पड़ेगा। वैसे तो इसके प्रूफ भी होते हैं, मैं करवा भी सकता हूं, पर मेरा ऐसा मानना है कि प्रूफ बता के आपके जीवन को कॉम्प्लेक्स ना करूं, आपको कुछ चीजें याद रखवा दूं जिससे आप उनको याद रख लेंगे तो आपका जीवन थोड़ा सरल हो जाएगा। एग्जाम में प्रूफ तो आना है नहीं, आपको उसकी जरूरत भी नहीं पड़ेगी किसी क्वेश्चन में, इसीलिए मैं डायरेक्ट आपको रिजल्ट बता रहा हूं। सुनिएगा, पहला रिजल्ट था ये, बात खत्म नहीं हुई है। दूसरा रिजल्ट ये होता है कि अगर कॉस के अंदर आपने माइनस डाल दिया, तो एक बात बताओ, ध्यान से सुनना, बात ध्यान से सुनना, कॉस किससे चालू होता है? आप बोलोगे सर सी से चालू होता है। सी से मालूम है एक और शब्द होता है कंज्यूम्स। क्या होता है सी से? कंज्यूम्स। कॉस कंज्यूम्स, क्या बोला मैंने? कॉस कंज्यूम्स। तो कॉस कंज्यूम्स का मतलब समझते हो? कॉस कंज्यूम्स का मतलब यह होता है ये जो माइनस है ना, कॉस इसको पचा लेगा। क्या करेगा माइनस? कॉस जो है इस माइनस को पचा लेगा। पचा लेगा का मतलब यह है कि माइनस ना बाहर आएगा ना अंदर रहेगा, ये माइनस का अस्तित्व क्या करेगा? कॉस खत्म कर देगा। यहां पे देखिए चीजें अलग हुई, जब माइनस अंदर था तो माइनस बाहर आ गया। इसको ऐसा समझ लो, साइन जो होता है माइनस को निकाल देता है, तो sine of minus x minus sine x. Cos जो होता है माइनस को पचा लेता है, तो cos of minus x plus cos x, ये चीज आपको सिखानी थी मुझे। अगर ये दो चीजें सीख गए मतलब आप समझ जाइए आप कॉन्सेप्ट सीख गए। रट लीजिए, मैं बोलूंगा रट लीजिए, कोई शर्म की बात नहीं है। मैथ्स में आपको चीजें याद करनी पड़ती है, करिए याद। कौन सी दो चीजें याद करनी है? Sine of minus x, sine पचाता नहीं है, निकाल देता है, minus sine x. Cos consumes, C से कॉस, सी से कंज्यूम, मतलब पचा लिया, डाइजेस्ट कर लिया, तो कॉस ऑफ माइनस एक्स आपको देगा आंसर कॉस एक्स। याद रहेगी बात, भूल तो नहीं जाओगे, नहीं भूलना है। चलो आगे सुनो, तो ये दो बातें आपको क्लियर है। अब आपसे किसी ने पूछा कि साइन और कॉस का तो ठीक है रट लिया, टेन का भी रटाओगे क्या सर? नहीं, टेन का नहीं रटाऊंगा आपसे, टेन का आपसे मैं प्रूव करवाऊंगा। ध्यान से देखिए क्या है question, tan of minus x, एकदम ध्यान से देखना। मैंने बोला tan ऑफ माइनस एक्स है, tan ऑफ माइनस एक्स कैसे आएगा? तो सर आप बोलोगे कि सर tan जो होता है साइन और कॉस का रेशियो होता है, तो आप बोलोगे सर आप इसको ऐसा लिख दो, sine of minus x upon cos of minus x. कैसा लिख दो इसको? Sine of minus x upon cos of minus x. क्या था? Tan of minus x, आपने कैसा लिख दिया? Sine of minus x upon cos of minus x. एक बात बताओ मुझे, साइन ऑफ माइनस एक्स क्या होता है? तो साइन निकालता है, माइनस को बाहर निकालता है, तो साइन बोलेगा माइनस साइन एक्स, है ना, और कॉस क्या करता है? कंज्यूम करता है, तो कॉस बोलेगा भाई माइनस गायब, यानी कि कॉस एक्स। अब क्या हुआ? तो ऊपर है माइनस साइन एक्स, नीचे है कॉस एक्स, सिर्फ इतने पोर्शन को आप देखोगे तो माइनस तो बाहर रहेगा, sine x upon cos x क्या हो गया? Sine x upon cos x जो है वो tan एक्स हो गया, तो आंसर क्या बन गया? आंसर बन गया माइनस tan एक्स। आंसर क्या बन गया? Minus tan x. तो आपने जब tan के अंदर माइनस डाला तो माइनस क्या हुआ? बाहर आ गया। माइनस क्या हुआ? बाहर आ गया। ये बात होती है किसकी? ये बात होती है आपके साइन, कॉस और tan की। क्या आपको बातें समझ में आ चुकी है? सर तीन रेशियो और बचे हैं, वो तो बहुत आसानी से निकल जाएंगे, पहले ये सीख लो। साइन बाहर निकालता है, कॉस कंज्यूम कर लेता है, tan के सामने तो आपका प्रूफ है। इनफैक्ट tan भी क्या करता है? बाहर निकालता है। अब सुनना, यानी कि इतने तीन में अपन ये सीखे कि कॉस में ही ताकत है कंज्यूम करने की और किसी में ताकत नहीं है कंज्यूम करने की। अरे है एक में ताकत, मालूम है कौन? कॉस का रेसिप्रोकल कौन होता है? सेक। तो जो काम कॉस कर सकता है क्या वो काम सेक कर सकता है? बिल्कुल सर, कॉस का काम सेक भी करेगा। तो अगर आप यहां पे सेक के अंदर माइनस एक्स डालेंगे ना, तो वो भी इस माइनस को कंज्यूम कर लेगा और आंसर क्या देगा? आंसर आपको सेक एक्स दे देगा। अच्छा, इसी सिलसिले को कंटिन्यू करते हुए जरा हम डिस्कस कर लेते हैं कोसेक ऑफ माइनस एक्स क्या होगा। तो देखिए साइन तो बाहर निकाल रहा था, तो जो, जो काम साइन करेगा वही काम कोसेक करेगा। तो कोसेक भी क्या करेगा, बाहर निकाल देगा और वो बोलेगा लो भाई ये क्या हो गया, माइनस कोसेक एक्स हो गया। और सेम चीज को फॉलो करिए आप कॉट में, तो कॉट क्या करेगा, कॉट वो काम करेगा जो टैन करेगा। भैया टैन बाहर निकाल रहा था तो कॉट भी क्या करेगा, कॉट भी बाहर निकाल देगा, तो आंसर क्या मिलेगा, माइनस कॉट एक्स मिलेगा। तो यहां पे इंपॉर्टेंट अगर मैं बताऊं आपको तो ये दो थे, कॉस जो है भाई साहब कंज्यूम कर लेते हैं और कॉस के जो भाई साहब हैं सेक वो भी कंज्यूम कर लेते हैं। तो आप तो बस कॉस का याद रख लो कि कॉस जो है पचा लेता है और कॉस का भाई सेक पचा लेता है, बाकी के चारों के चारों क्या करते हैं, निकाल देते हैं। अब आते हैं अपन जरा क्वेश्चन पे, कौन से क्वेश्चन पे, अब आते हैं अपन जरा इन क्वेश्चन पे, देखना ध्यान से। क्वेश्चन पूछा था मैंने sine of minus thirty degree. अभी अभी क्या सिखाया, माइनस अंदर है तो बाहर फेंकेगा ये, तो बाहर आ गया माइनस और अंदर क्या बन गया, साइन थर्टी डिग्री। अब साइन थर्टी डिग्री क्या होता है, अरे देखिए सर साइन थर्टी डिग्री तो सर वन बाई टू होता है, माइनस बाहर है तो ये बन गया आंसर कितना, माइनस वन बाई टू। इस तरीके से आप इन क्वेश्चंस का आंसर कर सकते हैं। सर ये कॉस वाले का भी कर दो, चलो कॉस वाले का भी करते हैं। इधर देखना, कॉस कंज्यूम्स, कॉस पचा लेता है, तो कॉस इस माइनस को खा जाएगा तो ये क्या बनेगा, जो सर ये तो कॉस 60 डिग्री बनेगा। अरे है ना भाई, माइनस को पचा लिया उसने। कॉस 60 डिग्री कितना होगा सर, वो तो वन बाई टू होगा। यानी कि कॉस में अंदर नेगेटिव वेगेटिव डालने से कोई फर्क नहीं पड़ता, याद रखना। साइन में क्या होता है, बाहर आ जाता है और आंसर भी है नेगेटिव हो जाता है। यही बात मुझे आपको यहां पे बतानी थी। तो अगर मैं आपसे रैंडम क्वेश्चंस पूछूं, जैसे कि मुझे बताइए tan of minus thirty degree क्या होगा, तो आप क्या बोलेंगे, tan ये तो बाहर फेंकेगा, तो ये बनेगा tan 30 degree. Tan 30 degree कितना होता है सर, वन बाई रूट थ्री होता है, तो आंसर बन जाएगा minus one by root three. वहीं आपसे कोई पूछे कि भाई हमें बताओ cos of minus thirty degree क्या होता है, तो कॉस तो माइनस को कंज्यूम कर लेता है, तो आंसर बनेगा cos 30 डिग्री, जो कि बनता है कितना, जो कि बनता है रूट थ्री बाई टू। तो कॉस में कोई फर्क नहीं पड़ता, कॉस में कितना भी नेगेटिव कर लो आंसर हमेशा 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 वही आता है जो 30 डिग्री का आएगा, है ना। कितना भी आप यहाँ पे minus thirty, minus sixty, minus eighty, minus ninety आप कुछ भी डाल लिए कभी भी फर्क नहीं पड़ेगा, इस बात को जरा ध्यान रखिएगा। चलिए फटाफट इस चीज का स्क्रीनशॉट ले लीजिए जो आपके लिए मैंने यहाँ पे किया है, ये बहुत जरूरी चीज है, आपको हमेशा इसको ध्यान रखना है। चलिए तो ये पहले अलाइड एंगल की बातें अपन ने कर ली, बहुत सिंपल था ये, बहुत सिंपल था। अब जो अलाइड एंगल की हम बातें करने वाले हैं यहां पे चीजें थोड़ी सी टफ होंगी। पहले मैं आपको समझाता हूं कि मैं किन की बातें करने वाला हूं और फिर मैं आपसे थोड़े से और क्वेश्चंस करूंगा, ठीक है। तो सुनिए, तो टॉपिक हमारा है Trigonometric Functions की value at pi by two minus x. क्या बोल रहा हूं मैं, at pi by two minus x. Pi by two का मतलब समझते हो ना, 90 डिग्री। मैंने बोला था ना चीजें रेडियन में आएंगी, इसीलिए आदत डालिए कि आप भी चीजें जो है रेडियन में पढ़िए। तो बहुत देखना, सवाल बड़ा इंटरेस्टिंग है, बहुत इंटरेस्टिंग सवाल है। आपसे कभी किसी ने सवाल पूछ लिया कि यार हमको ना साइन ऑफ अंदर जो एंगल है इस बार pi by two minus x है। क्या है अंदर एंगल? अंदर एंगल है pi by two minus x, हमको इसकी वैल्यू बताओ। क्या बताओ हमको? इसकी वैल्यू बताओ। अच्छा, कोई और सवाल आपसे पूछ लेगा कि भाई कॉस है, अंदर जो एंगल है वो pi by two minus x है, हमको इसकी वैल्यू बताओ। पूछते हैं सवाल। अभी कोई पूछेगा कि भाई यहां पे tan है और अंदर जो है pi by two minus x है, हमको क्या करो, इसकी वैल्यू बताओ। तो आपको तो कोई आइडिया नहीं है कैसे करते हैं। यहीं पे आता है कॉन्सेप्ट क्वाड्रेंट्स का। याद है मैंने जब भी आपको ट्रिग्नोमेट्री का कोई भी वीडियो पढ़ाया है, बताया है, हर बार मैं एक्स एक्सिस वाई एक्सिस बना के कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट बताता हूं। इस चीज को समझने के लिए भी हमें क्वाड्रेंट्स जो हैं बहुत हेल्प करते हैं। रटाने के बहुत तरीके हैं, पर मैं आपको लॉजिकल एक्सप्लेनेशन देने वाला हूं, इसलिए एकदम ध्यान से सुनिएगा। अच्छा, आप में से कई बच्चे इन सवालों का आंसर दे पाए होंगे। क्या आप में से कोई भी बच्चा इस सवाल का आंसर दे पाया था? आप में से कई बोलेंगे हाँ सर हम दे पाए थे, क्योंकि आपने ये चीज क्लास टेंथ में पढ़ी हुई है। कब पढ़ी हुई है? आपने ये चीज क्लास टेंथ में पढ़ी हुई है। मैं डायरेक्ट बता देता हूं, सुनिए, जब आप sine pi by two minus x करते हैं तो आंसर मालूम है क्या बनता है? आपको आंसर मिलता है कॉस एक्स। अच्छा, कहां पढ़ा था ये, याद है किस टॉपिक से पढ़ा था क्लास टेंथ में? तो टॉपिक का नाम था कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स। अगर आपको थोड़ा सा भी याद आ रहा होगा तो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स जब हमने क्लास टेंथ में पढ़ा था ना, तब जाके हमने ये चीज पढ़ी थी। टेंशन मत लो, अभी मैं अलग अंदाज से आपको चीजें याद करवाऊंगा तो चीजें याद रहेंगी। अच्छा, cos of pi by two minus x क्या बनता था? ये बनता था आपके पास साइन एक्स, आपको याद होना चाहिए था वैसे तो, पर फिर भी देखेंगे। Tan of pi by two minus x क्या होता है? तो सर ये हो जाता था कॉट एक्स, ये भी आपको याद होगा। अब सुनिए, इसके अलावा क्या बनेगा? साइन कॉस टैन हो गया, साइन का उल्टा कोसेक होता है, तो अगर मैं यहां पे cosec pi by two minus x रख दूं तो ये क्या बनेगा? ये बनता था कोसेक का दोस्त कौन? सेक, तो ये बनता था सेक एक्स। ठीक है, अब सुनना, अच्छा इसी सिलसिले को जारी रखो, चार हो गए, पांचवा और छठवां बताओ, साइन कॉस टैन कोसेक, यहां पे बात करेंगे अपन सेक की। ठीक है, तो सेक के अंदर अगर आप pi by two minus x रख देंगे ना तो आंसर मालूम है क्या बनेगा? सेक के अंदर pi by two minus x है तो ये बन जाता था कोसेक एक्स। सुनो, टेंशन मत लो, अभी सिखाऊंगा। और लास्ट में आपको पढ़ाया गया था टेंथ की चीजें, इसलिए डायरेक्ट बता रहा हूं, cot pi by two minus x ये होता है आपके पास tan x। अब सुनिए मेरी बात जरा बहुत गौर से सुनिएगा, एकदम ध्यान से देखिएगा, आपको चीजें याद होंगी, एकदम ध्यान से देखिए इधर। तो क्वाड्रेंट बनाते हैं अपन, तो ये हमने बना दिया हमारा कौन सा एक्सिस, एक्स वाला, ये हमने बना दिया हमारा कौन सा, वाई वाला, ऐसा अपन ने बना दिया। अच्छा, एंगल्स याद है आपको? मुझे याद है। यहां होता है जीरो, यहां होता है पाई बाय टू, यहां होता है पाई, यहां होता है थ्री पाई बाय टू और यहां होता है आपके पास टू पाई। आपको भी इतना तो याद होगा ही। अब सुनिएगा, यहां पे दो एक्सिस होती है, एक होती है आपकी ये वाली एक्सिस जो कि कहलाती है हॉरिजॉन्टल एक्सिस, जो कि कहलाती है हॉरिजॉन्टल एक्सिस, याद है ना। और एक होती है ये ऊपर वाली एक्सिस जिसको आप बुलाते हैं वर्टिकल एक्सिस। क्या बुलाते हैं? वर्टिकल एक्सिस। ऊपर वाली मतलब ये जो वाई एक्सिस है ये वर्टिकल है और जो एक्स एक्सिस है ये हॉरिजॉन्टल है। ध्यान से सुनना, जब भी आप वर्टिकल एक्सिस से आगे जाएं या पीछे जाएं, शब्दों को ध्यान से सुनिएगा, जब भी आप वर्टिकल एक्सिस से आगे जाएं या पीछे जाएं आपकी मर्जी, आप आगे जाएं या पीछे जाएं आपकी मर्जी, साइन चेंज होगा कॉस में, कॉस चेंज होगा साइन में, सेक चेंज होगा कोसेक में, कोसेक चेंज होगा सेक में, टैन चेंज होगा कॉट में और कॉट चेंज होगा टैन में। क्या बोला? पल्ले नहीं पड़ा? सुनना। तो यहां पे मैं बोल रहा हूं कि जब भी आपका मूवमेंट, किसका मूवमेंट? तो भाई आपके एंगल का मूवमेंट, आपका मूवमेंट, किसका मूवमेंट? आपके एंगल का मूवमेंट। जब वर्टिकल एक्सिस से हो, जब किससे हो? जब वर्टिकल एक्सिस से हो, तब जब आपके एंगल का मूवमेंट आपके वर्टिकल एक्सिस से हो तब आपका साइन किसमें चेंज होता है? आपका साइन चेंज होता है कॉस में। इनफैक्ट आपका कॉस चेंज होता है किसमें? साइन का। वाइसी वर्सा का सिंबल आप बनाते थे, याद है केमिस्ट्री, केमिस्ट्री में पढ़ते थे कि A plus B gives C plus D, then एक ऐसा ऊपर एरो नीचे एरो कि C plus D gives A plus B. वो वाइसी वर्सा वाली चीज बता रहा हूं, मतलब रिएक्शन फॉरवर्ड और बैकवर्ड था ना, वही कुछ खेल यहां पे है। यहां पे साइन बदलता है कॉस में, कॉस बदलता है साइन में, जब आपके एंगल का मोशन होता है वर्टिकल एक्सिस से। वहीं पे, और सुनिए ये तो साइन कॉस की बात कर ली, वहीं पे जो आपके टैन भाई साहब होते हैं ना, ये चेंज हो सकते हैं किसमें? कॉट में, और कॉट चेंज होते हैं किन में? टैन में। एंड फाइनली आप तीसरे पे आते हो, इसमें ये होता है कि आपके जो सेक भाई साहब होते हैं ये चेंज होते हैं कोसेक में, and at the same time cosec change होता है सेक में। ये तीन इंपॉर्टेंट रिलेशन है जो मैंने यहां पे बताए। कब याद रखने हैं? जब आपका मोशन एंगल का हो वर्टिकल एक्सिस से तो साइन चेंज होगा कॉस में, कॉस चेंज होगा साइन में, टैन चेंज होगा कॉट में, कॉट चेंज होगा टैन में, एंड आपका सेक चेंज होगा कोसेक में, कोसेक चेंज होगा आपके किस में? सेक में। ध्यान रख लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है सर, मान लिया आपकी बात इंपॉर्टेंट है, हमने ध्यान भी रख ली। सर इससे ये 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 जो आपने लिखा है इसका क्या लेना देना? सही बात है ना, इसका क्या लेना देना? आपने लिख तो दिया, जो आपने अभी बात बताई कि वर्टिकल से मूव करो तुम हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल वाली तो अभी बात करी नहीं, इसका लेना देना क्या है वो तो समझाओ। तो चलो इसका जरा अपन लेना देना समझते हैं। मिटाता हूं, I hope आपने लिख लिया होगा, वरना टाइम था लिख ही लिया होगा, वीडियो पॉज करके लिख लीजिए। सुनिए, लेना देना समझते हैं मूवमेंट से। तो वापस से बनाते हैं अपन क्वाड्रेंट, है ना, शर्म किस बात की, बना लेते हैं। ये है जीरो, ये है कौन, ये है पाई बाय टू, ठीक, ये है जीरो, ये है कौन, ये है अपने पास पाई बाय टू, ठीक है। क्या एंगल है सर? एंगल तो pi by two minus x है, एंगल तो pi by two minus x है।
Pi by two minus x है तो ये तो पाई बाय टू वाली लाइन है, ये किसकी लाइन है, ये तो पाई बाय टू वाली लाइन है। Pi by two minus x, भाई देखो ध्यान से सुनो, मैंने लिखा pi by two minus x, तो तुम क्या पहुंचे, तुम पाई बाय टू पे पहुंचे और माइनस एक्स मतलब पीछे आ गए। तुम पाई बाय टू पे पहुंचे, माइनस एक्स यानी कि पीछे आ गए, तो तुम्हारा मोशन कहां से हो रहा है? तो तुम पहले पहुंचे थे पाई बाय टू पे, यानी कि तुम पहुंचे थे वर्टिकल एक्सिस पे, और वर्टिकल एक्सिस से तुम पीछे जा रहे हो, यानी कि तुम्हारा मोशन जो है कहां से हो रहा है, तुम्हारा मोशन जो है वर्टिकल एक्सिस से हो रहा है। कहां से हो रहा है? वर्टिकल एक्सिस से हो रहा है। और वर्टिकल एक्सिस से भी कहां पे हो रहा है? वर्टिकल एक्सिस से एक्स पीछे आ रहे हो, यानी कि तुम यहां पे पहुंचे, तुम यहां पे खड़े हुए थे और पीछे इस तरफ आए, तुम्हारा एंगल जो है पाई बाय टू पहुंच के पीछे आया, यानी कि फाइनली तुम कूदे कहां पे, तुम कूदे फर्स्ट क्वाड्रेंट में। तुम्हें यह डिटरमाइन करना पड़ता है पहले किस एक्सिस से मोशन करते हो, मोशन के बाद तुम वापस कहां पे आते हो। तो तुमने मोशन किया है वर्टिकल एक्सिस से और मोशन के बाद तुम वापस आए हो कहां पे, फर्स्ट क्वाड्रेंट पे। ये चीज तुम ध्यान रख लो। और ध्यान का इतना तो दिखता है भाई, pi by two minus x, pi by two पे गए, वर्टिकल पे गए, एक्स पीछे आए, तो मोशन हुआ वर्टिकल से। तो मोशन तो हुआ सर वर्टिकल से, गलत बोल रहा हूं क्या? नहीं सर, आप बात तो सही बोल रहे हो, मोशन तो हुआ वर्टिकल से। तो भाई जब तुम्हारा मोशन वर्टिकल से हुआ तो मैंने बताया ना साइन किस में चेंज होगा, कॉस में। साइन किस में चेंज होगा, कॉस में। तो यहां पे लिखा हुआ था sine pi by two minus x, क्या लिखा हुआ था, sine pi by two minus x. Pi by two पे गए, एक्स पीछे आए, वर्टिकल से मोशन हुआ, फर्स्ट क्वाड्रेंट में आए, तो साइन तो चेंज होगा किसमें, साइन होगा चेंज किसमें, कॉस में। तो अपन ने यहां पे लिख दिया कॉस, लिख दिया कॉस। एंगल क्या लिखोगे, एंगल वो लिखोगे जो पीछे रहता है। क्या है पीछे, एक्स, तो यहां पे क्या लिखोगे, तुम यहां पे एक्स लिख दोगे, बात खत्म। सच में बात खत्म नहीं। अब यहां पे आती है डिसीजन। क्या आती है यहां पे, डिसीजन। क्या डिसीजन आता है, ध्यान से सुनना। ओरिजिनल क्या था, ओरिजिनल तो साइन था। एक बात बताओ, pi by two minus x मतलब कौन से क्वाड्रेंट में आए, फर्स्ट क्वाड्रेंट में आए। उधर ओरिजिनल देखना, उधर मत देखना, उधर मत देखना, उधर का काम हो गया, उधर का हो गया, उधर इतना ही काम था कि साइन चेंज होगा कॉस में, अंदर रखाएगा एक्स, हो गया उधर, उधर अब नहीं, अब नहीं, अब वापस से किधर देखो, जिधर थे उधर। ओरिजिनल, ओरिजिनल में यहां पे साइन था, ओरिजिनल में क्या था, यहां पे साइन था। क्वाड्रेंट कौन सा था सर, क्वाड्रेंट तो फर्स्ट था। ओरिजिनल साइन था, क्वाड्रेंट कौन था, फर्स्ट था। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में साइन का क्या साइन होता है, साइन का क्या साइन होता है, मतलब पॉजिटिव होता है कि नेगेटिव होता है। तो तुम बोलोगे sir all students take coffee, तो सर सारे बच्चे अगर कॉफी पीते हैं तो ऑल मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट की आप बात कर रहे हो, फर्स्ट क्वाड्रेंट में तो सब पॉजिटिव होते हैं, यानी कि सर साइन भी पॉजिटिव होगा, ऑब्वियस सी बात है ना। यानी कि आपका जब pi by two minus x आए, कॉस में तो कन्वर्ट हो गया, फर्स्ट क्वाड्रेंट में आए तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में साइन क्या होता है, पॉजिटिव होता है, इसीलिए आप यहां पे पॉजिटिव कॉस एक्स लिखते हैं। क्या लिखते हैं आप वहां पे, पॉजिटिव कॉस एक्स लिखते हैं।
पर आप सभी जानते हैं कि जब कोई चीज पहले से ही पॉजिटिव है तो पागलों समान क्यों पॉजिटिव लगा रहे हो सर, हटाओ उस पॉजिटिव को। इसीलिए फॉर्मूला बनता है sine pi by two minus x is equal to cos x. ये लॉजिक है इसके पीछे। क्या है लॉजिक? आपका मोशन कहां पे होता है, तो pi by two minus x मतलब पाई बाय टू पहुंचे, एक्स पीछे आए, तो तुम वर्टिकल पे गए, तुम वापस आए, तो तुम्हारा मोशन वर्टिकल से हो रहा है। जब तुम्हारा मोशन वर्टिकल से होता है तो तुम्हारा साइन किसमें चेंज होता है? तुम्हारा साइन कॉस में चेंज होता है। किसमें? कॉस में चेंज होता है। बताया ना कन्वर्जन किसमें? साइन कॉस में, कॉस साइन में, ऐसा। तो साइन किसमें चेंज होता है? कॉस में। उधर हो गया काम, जो अंदर एंगल था कॉस के अंदर रख देना। फिर फोकस करना कि तुम्हारा ओरिजिनल रेशियो क्या था, साइन था। फिर सवाल पूछो कि जब तुम्हारा फाइनल पोजीशन क्या है, तो तुम बोलोगे pi by two minus x मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट है। भाई फर्स्ट क्वाड्रेंट में तुम्हारा साइन क्या होता है? पॉजिटिव होता है, तो तुम पॉजिटिव कॉस एक्स लगा दोगे, बात खत्म। आगे सुनो, ये सिंपल बात है। तो अगला सवाल आ गया कि ठीक है यार, साइन तो कोई बताता है, तुम बताओ cos pi by two minus x, क्या बताओ? Cos pi by two minus x. तो बच्चे क्या बोलेंगे? Cos pi by two minus x, मतलब वही हाल चाल है sir, sine pi by two minus x वाले, आप पाई बाय टू पे गए, एक्स पीछे आ गए, तो मोशन जो है किससे हुआ? वर्टिकल एक्सिस से हुआ। Pi by two minus x मतलब वापस से कहां पे आ गए? आप फर्स्ट क्वाड्रेंट में आ गए। तो जब आप वापस से फर्स्ट क्वाड्रेंट में आ गए तो पहले तो एक बात बताओ, कॉस किसमें कन्वर्ट होगा? तो सर कॉस जो है आपके साइन में कन्वर्ट हो जाएगा। अंदर एंगल क्या रखा है? अंदर एंगल एक्स रखा है, कोई इशू नहीं। अब भाई तुम्हारा इधर रेशियो क्या था? कॉस था। क्या था? ओरिजिनल, ओरिजिनल उतना खत्म, रख दिया खत्म, कन्वर्ट कर दिया खत्म, एंगल रखा खत्म, इधर आओ ओरिजिनल क्या है? कॉस है। भाई कॉस तुम्हारे फर्स्ट क्वाड्रेंट में आया हो ना, फर्स्ट क्वाड्रेंट में कॉस क्या होता है? बोलो चीख चिल्ला के, सर ऑल पॉजिटिव, पॉजिटिव होता है। तो ये क्या रहेगा? पॉजिटिव रहेगा, है पॉजिटिव, कोई दिक्कत है क्या? नहीं है, बात खत्म। चलो तो साइन हो गया, कॉस हो गया, इसके बाद कहां पे आते हो? तो साइन कॉस तो तुम पढ़ लिए, अभी आ जाओ किस पे? तो साइन कॉस का हो गया, ठीक है भाई, टैन पे आ जाओ। तो सवाल तुमसे पूछ लिया गया tan pi by two minus x, अब धड़ाधड़ आंसर कर दें। टैन किस में कन्वर्ट होगा? जल्दी बोलिए, टाइम नहीं है अपने पास। टैन किस में कन्वर्ट होगा? कॉट में कन्वर्ट होगा। अरे भाई pi by two minus x, वापस से वर्टिकल पे पहुंचे, पीछे आए, तो मोशन कहां से हुआ? वर्टिकल से हुआ। किस क्वाड्रेंट में पहुंचे? फर्स्ट क्वाड्रेंट में। तो आंसर तो इधर कॉट एक्स लिखोगे। फर्स्ट क्वाड्रेंट में तुम्हारा टैन क्या होता है? पॉजिटिव होता है, तो पॉजिटिव कॉट एक्स, पॉजिटिव तो अपन लिखते नहीं है। तो चलो लास्ट के फटाफट लिख देता हूं, यहां पे देखिए फाइनली है cot pi by two minus x. जल्दी बताइए cot pi by two minus x, तो cot pi by two minus x होता है tan x। क्या होता है? Tan x। आपने tan x लिख दिया। अच्छा ठीक है, तो साइन कॉस tan cot हो गया, तो दो आप कर देंगे मेरे लिए, कौन से दो आप कर दीजिए मेरे लिए, चलो मैं ही कर देता हूं। Cosec pi by two minus x, क्या आंसर होगा? तो cosec pi by two minus x जो आंसर देगा वो आपको आंसर देगा सेक एक्स। क्या आंसर देगा? सेक एक्स। कोई परेशानी? कोसेक सेक में कन्वर्ट होगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में आ रहे हो, फर्स्ट क्वाड्रेंट में ऑल पॉजिटिव, कोसेक भी पॉजिटिव, भाई वर्टिकल से मोशन है तुम्हारा, तो कोसेक तो सेक में चेंज होगा ही होगा। देखिए ना, ये मैंने लिखवाया था यहाँ पे।
फाइनली इधर देख लीजिए, यहाँ पे आपका लास्ट रेशियो देख लीजिए जो कि लिखा रहता है sec pi by two minus x. वापस से आपका वर्टिकल एक्सिस से मोशन है, तो वर्टिकल एक्सिस से मोशन है तो सेक किसमें बन जाएगा, सेक बन जाएगा आपके अरे कोसेक में, है ना। एक्स लिख दोगे क्योंकि फर्स्ट क्वाड्रेंट में सेक पॉजिटिव रहता है तो कोसेक एक्स रहेगा। हो गई बात खत्म। इतना अगर आप ध्यान रख लेते हैं तो पहला अलाइड एंगल तो हो गया, सॉरी दो अलाइड एंगल हो गया, माइनस एक्स भी पढ़ाया ये भी पढ़ाया। फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो, ये दोनों तो बहुत आसान थे जो मैंने बताए हैं, ले लिया इसका स्क्रीनशॉट, छोड़ा तो नहीं, चलो रिमूव कर दें इसको, ठीक है भाई। इधर आ जाओ, सारी चीजों का स्क्रीनशॉट ले लो, कुछ छोड़ा तो नहीं, ठीक है, रिमूव कर दें। चलिए भाई रिमूव कर देते हैं। तो दो अलाइड एंगल पढ़ लिए, कौन से दो अलाइड एंगल पढ़ लिए, एक अपन ने माइनस एक्स का पढ़ा, बहुत अच्छे से पढ़ा, बहुत सिंपल था, और एक ये पढ़ा, ये तो अपन ने दसवीं में पढ़ा था, इसमें भी सिंपल था, लेकिन कॉन्सेप्ट समझे। अब बात आती है उन allied angles की जहां पे समस्याएं होती हैं, बहुत सारी समस्याएं होती हैं। तो चलिए बात करते हैं उन allied angles की जिनको याद रखने में आपने आज तक दिक्कतें फेस करी थी, पर आज के बाद, इस वीडियो के बाद आप कभी भी दिक्कतें फेस नहीं करेंगे। चलिए करते हैं डिस्कस। ये है अगला ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, एक छूट गया है क्या? नहीं नहीं हो गया। Trigonometric functions at pi minus x, कहां पे पहुंच रहे हैं अपन? अपन पहुंच रहे हैं पाई माइनस एक्स पे। अब समझते हैं जरा कि ये पाई माइनस एक्स को अपन कैसे देखेंगे। तो देखिए और समझिएगा और सुनिएगा भी ध्यान से। पाई माइनस एक्स, पहले तो बात आती है कि ये पाई माइनस एक्स का मतलब क्या है। बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस होल्ड करता है ये कि पाई माइनस एक्स का मतलब क्या है। सुनिएगा, वापस से मैं क्वाड्रेंट वगैरह आपके सामने बनाता हूं, देखिएगा जरा, देखिए तो बनाते हैं अपन। ये मान लीजिए आपने बनाया एक्स एक्सिस, ये बनाया आपने वाई, उल्टा बोल दिया, ये बनाया एक्स एक्सिस, ये बनाया मैंने वाई, ठीक है ना। तो ये तो जीरो है, दुनिया जानती है, ये तो पाई बाई टू है, दुनिया जानती है, और ये पाई है, ये भी दुनिया जानती है, और ये क्या है, ये क्या है, जल्दी बोलिए, ये थ्री पाई बाई टू है, ये भी दुनिया जानती है, और गोल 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 घूम के आप टू पाई पे आते हो, ये तो आप तो जानते ही होगे, दुनिया का छोड़ो। तो sir pi minus x, pi minus x, सुनिएगा, पाई माइनस एक्स, तो चलो पहले अपन पाई पे चले, लो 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 आ गए अपन पाई पे। ये अपन कहां पे पहुंचे, ये अपन पे पाई पे पहुंचे, तो मस्त अपन न्यू चल के पहुंचे कहां पे, पाई पे। अब पाई में से एक्स घटना है, पाई में से क्या करना है, एक्स घटना है। भाई तुमको कोई बोले कि चार कदम आगे चलो, दो कदम पीछे चलो, तो पीछे आते हो ना, तो ये खेल भी ऐसा है, तुम पाई पे गए और तुम एक्स पीछे आए, आ गए, तो पाई आगे गए, एक्स पीछे आए, यही कुछ खेल यहां पे हो रहा है। आप पाई तक पहुंचे और पाई में से एक्स पीछे घटा रहे हैं, आप बात कर रहे हैं पाई माइनस एक्स की, आप पाई तक पहुंच रहे हैं, एक्स पीछे आ रहे हैं, तो पाई तक पहुंच रहे हैं, एक्स पीछे आ रहे हैं, मतलब कुछ इस तरीके से मैं दिखाना चाहूंगा आपको, ये कोई एंगल होगा और ये एंगल होगा पाई माइनस एक्स। क्या होगा एंगल? Pi minus x. सवाल ये बनता है कि पाई माइनस एक्स वाला एंगल कौन से क्वाड्रेंट में लाई करेगा? तो दुनिया बोलेगी कि सर पाई माइनस एक्स वाला एंगल जो है आपके सेकंड क्वाड्रेंट में लाई करेगा। बिल्कुल सही बात है, पाई माइनस एक्स वाला एंगल सेकंड क्वाड्रेंट में लाई करेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है इसमें, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बात यह आती है कि सर जैसे pi by two minus x में जो मोशन था हमारा वो उससे था, किससे था? वर्टिकल से था। अभी हमारा मोशन कहां से है? तो आप बोलोगे सर पाई माइनस एक्स, अभी जो मोशन है सर हॉरिजॉन्टल से है। ये है हॉरिजॉन्टल पाई, आप एक्स पीछे आ रहे हैं तो मोशन किससे है? हॉरिजॉन्टल एक्सिस से है। अरे भाई ये जो एक्सिस होती है, आप इस पूरे एक्सिस, ये जो पूरा एक्स एक्सिस है आप इसको क्या बुलाते हैं? आप इसको हॉरिजॉन्टल एक्सिस बुलाते हैं ना, और ये जो एक्सिस है आप इसको वर्टिकल एक्सिस बुलाते हैं ना। तो अभी आपका मोशन कहां है? अभी आपका मोशन जो है वो हॉरिजॉन्टल एक्सिस से है। भैया आप पाई पे गए, पाई में से एक्स पीछे आए, कहां से मोशन किया आपने? हॉरिजॉन्टल एक्सिस से मोशन किया ना। यही बात चल रही है, किससे मोशन कर रहे हो? हॉरिजॉन्टल एक्सिस से तुम मोशन कर रहे हो। ये खेल है पूरा। हाँ सर बात तो आप सही बोल रहे हो कि हॉरिजॉन्टल एक्सिस से मैं मोशन कर रहा हूं। तो सर जैसे वर्टिकल एक्सिस में था कि साइन कॉस में कन्वर्ट होता है, कॉस साइन में कन्वर्ट होता है, टैन कॉट में, कॉट टैन में, सेक कोसेक में, कोसेक सेक में, क्या कुछ खेल यहां पे भी ऐसा होता है? हाँ जी होता है। अब इतना दिमाग तो पूरी दुनिया लगा सकती है और आप भी लगा सकते हो कि अगर वर्टिकल एक्सिस में साइन कॉस में कन्वर्ट होता था तो हॉरिजॉन्टल में साइन किस में कन्वर्ट होगा? नहीं होगा कन्वर्ट। क्या नहीं होगा कन्वर्ट? जी हाँ, अगर बात हॉरिजॉन्टल एक्सिस की करूं ना, हॉरिजॉन्टल एक्सिस से आगे जाना पीछे जाना कन्वर्ट नहीं होता, साइन साइन रहता है, कॉस कॉस रहता है, टैन टैन रहता है, कोसेक कोसेक रहता है, सेक सेक रहता है। ये खेल है यहां पे। तो हम बोलेंगे कि जब भी आपके एंगल, जब भी आपके एंगल का मूवमेंट हो कहां से, आपके प्यार पूर्वक हॉरिजॉन्टल एक्सिस से, तो जब भी आपके एंगल का मूवमेंट हो आपके हॉरिजॉन्टल एक्सिस से तो कन्वर्जन नहीं होता, कन्वर्जन नहीं होता। कन्वर्जन नहीं होता है का मतलब यह है कि साइन जो है साइन रहता है, कॉस जो है कॉस रहता है, और समझ गए इसी तरीके से टैन टैन रहता है, कॉट कॉट रहता है, सेक सेक रहता है और कोसेक कोसेक रहता है। ये पूरा खेल मैं आपको यहां पे शेयर करना चाहता था। और पाई माइनस एक्स का मतलब मैं समझा चुका हूं कि आप कौन से क्वाड्रेंट में हैं, आप सेकंड क्वाड्रेंट में हैं। यानी कि अभी तक हमारे दिमाग में कुछ बातें बैठनी चाहिए। सबसे पहली बात, हमारा मोशन हो रहा है हॉरिजॉन्टल एक्सिस से, हमारा मोशन हॉरिजॉन्टल एक्सिस से पीछे हो रहा है पाई वाले से, तो अपन जो है सेकंड क्वाड्रेंट में आ रहे हैं। जब हम सेकंड क्वाड्रेंट में आ रहे हैं तो हमारा एंगल का मोशन हॉरिजॉन्टल से हुआ, साइन साइन रहेगा, कॉस कॉस रहेगा, कोई भी कन्वर्जन नहीं होगा। तो अब आते हैं अपन इसके एप्लीकेशन पे। तो सवाल आया कि साइन पाई माइनस एक्स कितना होगा। क्या सवाल आया? साइन पाई माइनस एक्स कितना होगा। तो देखिए साइन पाई माइनस एक्स का मतलब है मोशन कहां से है बच्चों? मोशन है हॉरिजॉन्टल एक्सिस से पीछे की तरफ, पीछे हो आगे हो फर्क नहीं पड़ता।
पीछे हो आगे हो फर्क नहीं पड़ता। तो मोशन है हॉरिजॉन्टल से पीछे की तरफ, साइन साइन रहेगा तो हम आंसर लिख देंगे साइन एक्स। आंसर क्या लिख देंगे? आंसर लिख देंगे साइन एक्स। देखिए जो एंगल होता है एंगल तो वही लिखाता है, तो आंसर लिखा जाएगा साइन एक्स, कोई इशू नहीं। बात आती है, हाँ जी सर आंसर तो साइन एक्स लिखा जाएगा, साइन का क्या मतलब, sine S I G N sine का क्या, पॉजिटिव रखें कि नेगेटिव रखें? तो सुनिए, आप जब पाई माइनस एक्स करते हैं तो आप किस क्वाड्रेंट में आते हैं? तो आप बोलेंगे सर हम सेकंड क्वाड्रेंट में आते हैं। तो भाई सेकंड क्वाड्रेंट में कौन पॉजिटिव कौन नेगेटिव? तो आप याद करोगे सारे बच्चे कॉफी पीते हैं, all students take coffee. First quadrant में सब पॉजिटिव, सेकंड क्वाड्रेंट में स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स का एस आया, एस से साइन होता है और उसका भाई कोसेक होता है, सिर्फ वो दोनों पॉजिटिव रहते हैं, बाकी चारों के चारों नेगेटिव रहते हैं। यहां पे जैसा कि आपको याद होगा लास्ट केस में मैं बोलता था ओरिजिनल पे फोकस करिए, इधर क्या आया भूल जाइए, एक बार आ गया खत्म। हाँ हम सीख चुके हैं कि साइन साइन रहेगा क्योंकि मोशन हॉरिजॉन्टल से है। अभी फोकस करिए इस वाले साइड पे, तो इस वाले साइड पे जो साइन है वो सेकंड, भाई किस क्वाड्रेंट में आ रहे हो? पाई माइनस एक्स का मतलब सेकंड क्वाड्रेंट में आ रहे हो। सेकंड क्वाड्रेंट में साइन कैसा रहेगा? पॉजिटिव रहेगा, तो यहां पे क्या लगाओगे? पॉजिटिव लगाओगे। लगाने का मतलब है नहीं है, तो क्या करें, हटा दे, हटा दो, कोई दिक्कत है नहीं। अरे सर ये तो सेम हो गया, कोई दिक्कत नहीं, इतना आसान, इतना आसान। अच्छा इसको मैं डिग्रीज में करके बताता हूं। जैसे सवाल आ जाता है साइन 180 माइनस एक्स, ये भी वही है बच्चों, ये भी आंसर क्या देगा आपको, ये भी आंसर साइन एक्स देगा, घबराइएगा मत, ठीक है, डिग्री में बात कर ली बस, है ना, पाई का मतलब 180, ओके ठीक है सर। अगला सवाल आ गया साइन, अरे साइन तो हो गया सर, अगला सवाल आ गया कॉस पाई माइनस एक्स, क्या आ गया सवाल? Cos pi minus x. देखिए पाई माइनस एक्स यानी कि सर हॉरिजॉन्टल एक्सिस से अपन पीछे आए, कॉस कॉस रहेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं, एंगल तो एक्स लिखाएगा, तो सर आंसर तो आपने कॉस एक्स लिख दिया। बात आती है सर पॉजिटिव का लिखोगे कि नेगेटिव का लिखोगे, है ना इंपॉर्टेंट बात, पॉजिटिव का कॉस एक्स लिखोगे कि नेगेटिव का कॉस एक्स लिखोगे? तो सवाल आप खुद से पूछिए, इधर जो लिख दिया लिख दिया, इधर कौन है ओरिजिनल? कॉस। मेरा सवाल यह है कौन से क्वाड्रेंट में पहुंचे? सेकंड में पहुंचे। सेकंड क्वाड्रेंट में कॉस कैसा होता है सर? सेकंड क्वाड्रेंट में कॉस, सेकंड क्वाड्रेंट में सर कॉस नेगेटिव होता है, क्या होता है? नेगेटिव होता है। तो भाई सेकंड क्वाड्रेंट में तुम्हारा कॉस अगर नेगेटिव है तो यहां पे किसका साइन लगाओगे? यहां पे माइनस का साइन लगाओगे। हो गई बात खत्म। और पढ़ना है क्या? नहीं पढ़ना, हो गई, सीख गए। यही थे आपके बेसिक। अगर ये सीख गए मतलब समझ जाइएगा आप कॉन्सेप्ट सीख गए। बाकी रेशियोज कैसे निकालोगे सर? तो बाकी रेशियोज निकालने के लिए बहुत तरीके होते हैं, मैं सिंपल तरीके बता देता हूं। मेन तो ये दोनों हैं, एक बार साइन और कॉस निकल गया तो समझ जाइए बाकी यू निकल जाएंगे। जैसे कि मान लीजिए आपको निकालना है tan पाई माइनस एक्स, तो tan पाई माइनस एक्स के लिए चाहे तो ऐसे जा सकते हो, सोच सकते हो, एनालिसिस कर सकते हो तो आंसर दे सकते हो। अगर एनालिसिस नहीं करना है तो तुम बोलोगे tan पाई माइनस एक्स का मतलब है ऊपर गया साइन पाई माइनस एक्स, नीचे आया कॉस पाई माइनस एक्स। ऊपर गया साइन पाई माइनस एक्स, नीचे आया कॉस पाई माइनस एक्स। अरे गलत बोल रहा हूं क्या यार, टैन क्या है, साइन अपॉन कॉस है, तो ऊपर गया साइन पाई माइनस एक्स, नीचे आया कॉस पाई माइनस एक्स। अच्छा जल्दी बताओ साइन पाई माइनस एक्स क्या होता है, तो sir sine pi minus x तो साइन एक्स होता है। कॉस पाई माइनस एक्स क्या होता है, तो सर माइनस कॉस एक्स होता है, तो यहां माइनस कॉस एक्स आ गया। इसको सॉल्व करोगे तो क्या आंसर आएगा, माइनस टेन एक्स आएगा कि नहीं आएगा, इसमें तो अब दिक्कत नहीं होनी चाहिए ना। Sine upon cos tan, minus ऊपर चला गया, माइनस टेन एक्स बन गया। लो भाई हो गई बात खत्म, ये तीसरा बन गया। तो तीसरे के लिए इतनी मेहनत नहीं करनी, चाहो एनालिसिस करोगे सेम आंसर बनेगा, कर लेना एक बार करना बनेगा। मैं करके दिखा दूं, सुनो, tan पाई माइनस एक्स कहां से मोशन कर रहे हो, तो सर मोशन कर रहे हैं हॉरिजॉन्टल से। टैन चेंज होगा नहीं होगा सर, आंसर tan x लिखाएगा। लो भाई लिख दिया। पाई माइनस एक्स किस क्वाड्रेंट में आ रहा हूं, सेकंड क्वाड्रेंट में। ओरिजिनल देखो तो सेकंड क्वाड्रेंट में टैन कैसा होता है, नेगेटिव होता है। लो भाई माइनस साइन है, एनालिसिस भी आंसर देता है। चलो साइन कॉस टैन हो गया। इसके बाद मेरे को बताओ सेक पाई माइनस एक्स, जल्दी बताओ तो सेक किसको फॉलो करेगा, सर सेक फॉलो करेगा कॉस को, जैसा कॉस वैसा सेक। तो cos pi minus x minus cos x देता था, तो सेक पाई माइनस एक्स क्या देगा, जल्दी बताइए सर माइनस सेक एक्स देगा, सही बात है। साइन कॉस टैन सेक, दो और बच गए, एक बच गया कोसेक पाई माइनस एक्स। अच्छा ये बताओ कोसेक किसको फॉलो करेगा, सर कोसेक फॉलो करेगा साइन को। Sine pi minus x sine x देता था, तो कोसेक पाई माइनस एक्स क्या देगा सर, माइनस कोसेक एक्स देगा। हो गई बात खत्म, कोई टेंशन है क्या? नहीं सर, समझ आ गई बात। अच्छा इसी सिलसिले को जरा कंटिन्यू करिए और मुझे बताइए कौन बच गया, साइन कोसेक, हाँ एक बच गया कॉट पाई माइनस एक्स। जल्दी बताइए कॉट किसको, अरे सर गलती कर दी आपने, हाँ गलती ये कर दी कि sine pi minus x sine x दे रहा था, तो कोसेक पाई माइनस एक्स क्या देगा, कोसेक एक्स देगा। गलती से फ्लो फ्लो में मैंने माइनस लगा दिया, उसके लिए मुझे माफ कर दीजिएगा, I am so sorry for that. Cosec pi minus x आपको कोसेक एक्स देगा, क्योंकि वो किसको फॉलो करेगा, वो साइन को फॉलो करता है। साइन भी माइनस साइन नहीं देता है तो कोसेक भी माइनस साइन नहीं देगा। इधर आ जाइए, अगर आप बात करेंगे कॉट पाई माइनस एक्स की, तो कॉट किसको फॉलो करेगा, टैन को। टैन नेगेटिव देता था तो ये क्या बना देगा, ये जो है आपके पास माइनस कॉट एक्स बना देगा। तो बस पाई माइनस एक्स के सारे वैल्यूज आपके सामने हैं और बहुत बढ़िया तरीके से समझाए हैं। फटाफट सारी चीजों का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ले लिया है, बहुत बढ़िया। चलो इसको ले लिया है तो यहां पे आके इन allied angles का भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। हट जाऊं क्या मैं थोड़ा, चलो चलो लो पूरा ही हट गया, ले लो आप स्क्रीनशॉट अच्छे से। चलो डन डन। तो ये आपका हो गया कौन सा अलाइड एंगल, ये आपका हो गया पाई माइनस एक्स वाला अलाइड एंगल। अब इसके बाद डिस्कस करते हैं एक बिल्कुल ही नया अलाइड एंगल। देखिए अभी आप कहां पहुंचे, अभी आप सेकंड क्वाड्रेंट में पहुंचे थे। कैसे पहुंचे थे, तो पाई में से एक्स घटा के। क्या कोई और तरीका है सेकंड क्वाड्रेंट में पहुंचने का? तो हाँ एक तरीका है और उसी तरीके को मैं यहां पे डिस्कस आपसे कर लेता हूं। देखिए हमारा मोटिव कहां है, हमारा मोटिव है कि हम पहुंच जाएं सेकंड क्वाड्रेंट में। एक तो तरीका था कि पाई यानी कि हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे आप जाएं और उससे एक्स घटाएं तो आप पहुंच जाएंगे सेकंड क्वाड्रेंट में। अगला जो तरीका है सेकंड क्वाड्रेंट में पहुंचने का, उस तरीकों को कहते हैं कि अपन वर्टिकल एक्सिस से मूव करें। किससे मूव करें? वर्टिकल एक्सिस से। तो देखो मान लो ये आपने बना लिया अपना वर्टिकल एक्सिस, ये बना लिया अपना हॉरिजॉन्टल एक्सिस, ये आपका हो गया एक्स, ये हो गया आपके पास कौन, वाई। कहां जाना है आपको? आपको जाना है सेकेंड क्वाड्रेंट में। तो सेकेंड क्वाड्रेंट में जाने का तरीका ये है, आपका वर्टिकल एक्सिस जो होता है वो पाई बाई टू होता है। आप इससे थोड़ा सा आगे चला जाइए, कितने आगे चला जाइए, मान लीजिए आप चले गए एक्स आगे, यानी कि यहां पे जो एंगल हुआ ये एंगल इतना हुआ। अब ये एंगल का मेजरमेंट क्या होगा, तो देखो ये वाला जो पोर्शन है वो सिर्फ एक्स है, इतना पोर्शन कितना है, इतना पोर्शन पाई बाई टू है, यानी कि ये जो टोटल एंगल होगा, ये टोटल एंगल कितना होगा, ये टोटल एंगल होगा pi by two plus x. तरीका समझ गए, ये होगा total angle pi by two plus x. कैसे निकाला हमने, तो पाई बाई टू ये वाला क्वाड्रेंट, फर्स्ट वाला क्वाड्रेंट ने पूरा कंट्रीब्यूशन दिया पाई बाई टू का, सेकंड वाले क्वाड्रेंट में सिर्फ एक्स कंट्रीब्यूशन मिला, तो pi by two plus x जैसे ही आपने किया तो आप सेकंड क्वाड्रेंट में पहुंच गए। अब यहां पे बनते हैं आपके वही सारे के सारे रिलेशन। आपसे पूछे जाएंगे कि आप हमें वैल्यू बता दीजिए कि जब यहां पे sine pi by two plus x होगा, आप इसकी वैल्यू हमें बताइए। साइन के साथ वो यहां पे डाल देंगे कि आप हमें बताइए जब cos pi by two plus x कितना होगा। ऐसे वो अलग-अलग रेशियोज आपसे पूछ लेंगे। अच्छा, साइन कॉस टेन वो तो आप समझ गए। बात ये आती है कि सर जैसे हॉरिजॉन्टल एक्सिस में आपने हमें लॉजिक बताया, वर्टिकल एक्सिस में भी आपने हमें एक लॉजिक बताया था। क्या बताया था? हॉरिजॉन्टल में मैंने आपको यह बताया था कि जब आप हॉरिजॉन्टल से आगे या पीछे मूव करते हैं तो आपका रेशियो बदलता नहीं है। अगर आपका रेशियो साइन था पहले तो बाद में भी आपका रेशियो क्या रहेगा, साइन रहेगा। लेकिन जब वर्टिकल से आप आगे या पीछे मूव करते हो तब आपका रेशियो चेंज होता है। अगर वो शुरू में साइन था तो अब वो कॉस बनेगा, जब शुरू में कॉस था तो वो साइन बनेगा। तो उसी प्रिंसिपल को अपन यहां पे फॉलो करेंगे। चलो आ जाओ, तो अपन बात कर लेते हैं एक एक करके सारे रेशियोज पे। पहले रेशियो पे बात करते हैं अपन। पहला रेशियो कौन सा है? पहला रेशियो है आपके पास साइन है बाहर, अंदर है pi by two plus x, ये है आपके पास पहला वाला। तो sir pi by two plus x यानी कि हम मूव किए, कहां गया, हम मूव किए हमारे वर्टिकल एक्सिस से एक्स आगे, और किस में पहुंचे, सेकंड क्वाड्रेंट में पहुंचे। और आपने हमें यह बताया है कि अगर आप अपने वर्टिकल एक्सिस से आगे पहुंचते हैं तो साइन किस में चेंज हो जाएगा, साइन चेंज हो जाएगा कॉस में, जो कि वो चेंज हो गया। एंगल कौन सा लिखोगे, अंदर एंगल एक्स है तो यहां पे भी क्या लिख दोगे, यहां पे भी आप एक्स लिख दोगे, कोई परेशानी नहीं। लेकिन यहां पे एक इंपॉर्टेंट चीज आती है, उसको एकदम ध्यान से सुनिएगा। जब आपने pi by two plus x करा है तो सुनो, साइन में pi by two plus x करा, हमेशा किधर फोकस रखते हैं, हमेशा फोकस रखते हैं कि ओरिजिनल क्या था, ओरिजिनल साइन था। तो साइन चेंज हो गया कॉस में, pi by two plus x का मतलब कि आप पहुंच गए सेकेंड क्वाड्रेंट में। सवाल आपको खुद से यह पूछना चाहिए कि सेकेंड क्वाड्रेंट में साइन कैसा होता है, तो जवाब आप ये बोलेंगे कि सर सेकेंड क्वाड्रेंट में जो साइन होता है वो नेगेटिव होता है, क्योंकि आपने ही हमें सिखाया था all students take coffee. Second quadrant में स्टूडेंट्स आता है तो स्टूडेंट के एस से बनता है साइन, साइन हुआ पॉजिटिव। तो जब सेकेंड क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव है तो किसका साइन लगाओगे भाई, पॉजिटिव का ही साइन लगाओगे। अब पॉजिटिव का साइन तो लगता है नहीं, इसको ऐसा छोड़ दोगे, तो साइन तो यहां पे जस्टिफाइड है।
अब साइन के बाद किसकी बारी आती है? अब बारी आती है कॉस की। तो देखिए कॉस में क्या होता है, एकदम ध्यान से देखिएगा। जब आप बात कॉस में करते हैं तो कॉस में आप क्या लिखते हैं? आप लिखते हैं कॉस के अंदर pi by two plus x. तो देखो जैसे ही आपने देखा pi by two plus x, यानी कि मोशन है हमारे पास वर्टिकल एक्सिस से, जब हमारा मोशन वर्टिकल एक्सिस से है तो कॉस जो है साइन में कन्वर्ट होगा, तो हमने इक्वल टू लिख दिया यहां पे साइन एक्स, इसमें तो कोई परेशानी हुई नहीं। बात यह आती है कि सर आपने कॉस को साइन में कन्वर्ट कर दिया, एंगल एक्स लिख दिया, कुछ साइन लगाओगे पॉजिटिव या नेगेटिव का, तो उसके लिए यहां पे देख लो pi by two plus x का मतलब है सेकंड क्वाड्रेंट। भाई सेकंड क्वाड्रेंट में तुम्हारा कॉस कैसा होता है, तो अब अभी तक तो याद रह गया होगा कि सेकंड क्वाड्रेंट में जो आपका कॉस होता है वो नेगेटिव होता है, इसीलिए हम सकुशल यहां पे माइनस साइन का लगा देंगे और कुछ इसमें टेंशन की बात रहेगी नहीं, इतना ही सिंपल है। और आगे देख लो तो साइन कॉस हो गया। अभी थर्ड वाले पे बात कर लो जो कि कौन है, जो कि आपके पास होता है टैन, अंदर आ जाएगा pi by two plus x. इसमें भी देखिए तो वही सवाल pi by two plus x, sir tan change हो जाएगा किसमें? सर टैन चेंज हो जाएगा आपके कॉट में, तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा कॉट एक्स। इसमें तो कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए, चेंज तो होगा। बात आती है कि सेकंड क्वाड्रेंट में सर टैन का साइन क्या होता है, तो भाई नेगेटिव होता है वो, तो यहां पे आप लगा दोगे माइनस कॉट एक्स, क्वेश्चन हो जाएगा खत्म। ठीक है, तो ये साइन कॉस टैन का तो मैंने यहां पे कर दिया। चलो साइन कॉस टैन के बाद इधर आ जाओ, तो साइन कॉस टैन हो गया, और कौन सा बचा, सेक कोसेक और कॉट। ठीक है, पहले कोसेक देख लेते हैं। तो cosec pi by two plus x, अब इधर, इधर बताइए cosec pi by two, cosec किसमें चेंज होता है, कोसेक सेक में चेंज होता है, तो ये बन जाएगा सेक एक्स। अच्छा, तो कोसेक तो चेंज हो जाएगा सेक में। Pi by two plus x यानी कि सेकंड क्वाड्रेंट, सेकंड क्वाड्रेंट में कोसेक कैसा होता है, पॉजिटिव होगा। क्यों? तो भाई सेकंड क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव होता है तो साइन का उल्टा कोसेक भी तो पॉजिटिव होगा, इसीलिए मैंने यहां पे क्या लिख दिया, मैंने यहां पे सेक एक्स लिख दिया। परेशानी तो नहीं, ठीक है। चलो तो कोसेक हो गया। कोसेक के बाद यहां पे आप बात कर लीजिए sec pi by two plus x की, तो sec pi by two plus x जब आप करोगे तो सेक चेंज हो जाएगा किसमें, सेक चेंज हो जाएगा कोसेक में, तो सेक यहां पे कोसेक में चेंज हो गया। सेकंड क्वाड्रेंट में जो आपका सेक होता है क्योंकि वो नेगेटिव होता है तो यहां पे आप माइनस का साइन लगा देंगे। सिमिलरली लास्ट में आप आ जाते हैं कॉट में, तो कॉट यहां पे लिखोगे जब pi by two plus x, तो एक बात बताइए मुझे कॉट किसमें चेंज होगा, सर टैन में चेंज होगा, तो यहां पे आप टैन लिख देंगे। सेकंड क्वाड्रेंट में कॉट का साइन जो होता है नेगेटिव होता है, तो यहां पे माइनस टैन एक्स हो चुका है। तो आपने सारे कन्वर्जन्स यहां पे कर लीजिए। एक बार फटाफट सारी चीजों का स्क्रीनशॉट ले लो, आपको चीजें क्लियर हो जाएंगी। यहां से शुरुआत करना कि कैसे हम सेकंड क्वाड्रेंट में पहुंचते हैं तो पाई बाय टू में x जोड़ने के बाद ही हम सेकंड क्वाड्रेंट में पहुंचते हैं, ठीक है। एक तरीका था पाई माइनस एक्स और दूसरा तरीका था pi by two plus x. उसके बाद कैसे मैंने साइन कॉस टैन को कन्वर्ट किया, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो, और अगर इसका स्क्रीनशॉट ले लिया है तो यहाँ पे आके आप इन सारी चीजों का भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए, तो यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन तो अपना खत्म हो गया। कौन सा था ये क्वेश्चन? नहीं, मतलब जो अलाइड एंगल में pi by two plus x था, हो गया। अच्छा, अभी तक अपन ने क्या क्या पढ़ लिया? तो अभी तक हमने जो है एक माइनस एक्स वाला पढ़ा, माइनस एक्स को पढ़ने के बाद pi by two minus x पढ़ा, ठीक है, मतलब, और उसके बाद अपन ने तीसरा पढ़ा था पाई माइनस एक्स, और फिर पढ़ा हमने pi by two plus x. ये हो गए हमारे चार अलाइड एंगल। पर अभी और भी अलाइड एंगल है जिनकी स्टडी हमें करना जरूरी है, और इसके बाद जो अगला अलाइड एंगल आपके पास आता है आप उसको कहते हैं, अच्छा सर कैसे कहेंगे, मतलब ये आपको याद करना जरूरी है क्या? बिना याद किए आप बता नहीं सकते कि अगला कौन सा होगा, कह सकते हैं। तो सुनो, अभी तक अगर आपको allied angles के बारे में समझ होगी तो सबसे पहले हमने बात किस क्वाड्रेंट की, फर्स्ट क्वाड्रेंट में किया, वहां पे साइन एक्स लिखा था और एक अपन ने pi by two minus x करा था, तो दो तरीके से अपन फर्स्ट क्वाड्रेंट में पहुंचे थे। जब अपन ने अगली वाली बात की तो हमने बोला था pi by two plus x और एक पाई माइनस एक्स, दो पढ़े ना हमने, एक हमने पाई माइनस एक्स पढ़ा, एक हॉरिजॉन्टल एक्सिस से मूव हुए सेकंड क्वाड्रेंट में, और एक pi by two plus x करा यानी कि वर्टिकल एक्सिस से मूव हुए सेकंड क्वाड्रेंट में। तो दो तरीके थे आपके सेकंड क्वाड्रेंट में पहुंचने के। अब इसी तरीके से यहां पे थर्ड क्वाड्रेंट में भी पहुंचने के दो तरीके हैं। कौन से दो तरीके हैं तो सुनिए, एक हम मोशन करते हैं यहां से, ये जो आपका हॉरिजॉन्टल एक्सिस है पाई, अब पाई से थर्ड क्वाड्रेंट में कैसे पहुंचोगे? तो पाई से थर्ड क्वाड्रेंट में पहुंचने के लिए आप पाई में किसी चीज का एडिशन करोगे। मान लो आपने पाई में एडिशन कर दिया एक्स का, इसीलिए थर्ड क्वाड्रेंट के लिए आप पाई प्लस एक्स वाला एंगल लिखते हैं। कौन सा एंगल लिखते हैं? आप पाई प्लस एक्स वाला एंगल लिखते हैं। जब आप पाई में एक्स का एडिशन करते हैं तो आप किसमें पहुंच जाते हैं? आप अपने थर्ड क्वाड्रेंट में पहुंच जाते हैं। क्या कोई और तरीका है थर्ड क्वाड्रेंट में पहुंचने का? हाँ, एक और तरीका है। आप सभी को मालूम है कि ये एंगल जो है, ये एंगल होता है three pi by two. Three pi by two मतलब आप वर्टिकल पे हैं, तो वर्टिकल में से थोड़ा सा पीछे आ जाइए, आप वापस से किसमें आ जाएंगे? आप अपने थर्ड क्वाड्रेंट में आ जाएंगे। तो जो दूसरा तरीका है थर्ड क्वाड्रेंट में पहुंचने का वो है यहां पे three pi by two minus x. ये आपके पास दो तरीके हैं, यानी कि अभी हमें कौन से दो अलाइड एंगल पढ़ने की जरूरत है? एक हमें पाई प्लस एक्स पढ़ने की जरूरत है और दूसरा हमें three pi by two minus x पढ़ने की जरूरत है। तो चलिए हम इन दोनों को फटाफट पढ़ लेते हैं और समझ लेते हैं। चलिए आ जाइए। तो बात हम किसकी कर रहे हैं अभी ध्यान रखिएगा, बात हम कर रहे हैं थर्ड क्वाड्रेंट की। थर्ड क्वाड्रेंट की बातें हैं, हम दो तरीके से करेंगे, एक पाई माइनस एक्स करके करेंगे, सॉरी पाई प्लस एक्स करके करेंगे और एक three pi by two minus x करके करेंगे। ये दोनों बातें ध्यान रखना। अच्छा, अब थर्ड क्वाड्रेंट में कौन पॉजिटिव होता है कौन नेगेटिव होता है, इसका भी आइडिया होना चाहिए।
तो जैसा कि आप जानते हैं ऑल स्टूडेंट्स टेक कॉफी, तो थर्ड में आता है टेक, टेक में होता है टी, तो टैन और कॉट जो होता है आपके थर्ड क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होता है, उसके अलावा बाकी सब क्या होते हैं, नेगेटिव होते हैं। तो हम यहां पे ये लिख लेते हैं ध्यान रखने के लिए कि जब आप बात थर्ड क्वाड्रेंट की करते हैं तो सिर्फ टैन और कॉट जो होता है ये पॉजिटिव होता है, इसके अलावा बाकी चारों के चारों जो होते हैं वो क्या होते हैं, वो आपके नेगेटिव होते हैं। ठीक है, ये ध्यान रख लेंगे। तो चलो पहले थर्ड क्वाड्रेंट में हम पहुंचते हैं कौन से तरीके से, हॉरिजॉन्टल से। हॉरिजॉन्टल में आसान होता है क्योंकि रेशियो चेंज नहीं होता है, और फिर वर्टिकल से पहुंचेंगे यानी कि three pi by two minus x से अपन पहुंचेंगे। तो अभी अपन बात कर रहे हैं किसकी, अभी अपन बात कर रहे हैं इस अलाइड एंगल की, पाई प्लस एक्स की। किसकी बात करेंगे हम, पाई प्लस एक्स की। ठीक है, चलो ठीक है। तो इसमें भी सबसे पहले अपन डिस्कस करेंगे साइन के अंदर अगर पाई प्लस एक्स होगा तो क्या होगा। तो सुनो भाई, जैसे ही आप जानते हैं पाई प्लस एक्स मतलब हॉरिजॉन्टल एक्सिस का मोशन है, तो पाई प्लस एक्स हो कुछ भी हो, साइन किस में रहेगा, साइन तो सर साइन में रहेगा और अंदर एक्स लिखा जाएगा, कोई दिक्कत तो नहीं, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा ठीक है सर, ये भी जस्टिफाइड है, हम समझ गए ये बात। लेकिन सर बात यह आती है कि साइन क्या लगाओगे, मतलब S I G N sign क्या लगाओगे। तो साइन लगाने के लिए यहां पे फोकस करो, ओरिजिनल कौन था, तो ओरिजिनल तो सर साइन था। साइन थर्ड क्वाड्रेंट में क्या होता है सर, टैन और कॉट पॉजिटिव होते हैं, थर्ड क्वाड्रेंट में साइन तो नेगेटिव होता है, यानी कि नेगेटिव होता है, इसलिए क्या लग जाएगा, यहां पे माइनस का साइन लग जाएगा। लो भाई हो गई बात खत्म। इसी तरीके से आप कॉस की बात कर सकते हैं। अगर यहां पे लिखा गया है कॉस पाई प्लस एक्स, तो आप वापस से वही बोलेंगे कि सर हॉरिजॉन्टल से मोशन है तो कॉस किस में रहेगा, सर कॉस जो है कॉस में ही रहेगा, कोई परेशानी की बात है नहीं। अब पाई प्लस एक्स किया है आपने, यानी कि थर्ड क्वाड्रेंट में हो, थर्ड क्वाड्रेंट में क्योंकि आपका कॉस नेगेटिव होता है, देखो ना टैन और कॉट पॉजिटिव है, बाकी चारों नेगेटिव, इसीलिए यहां पे आप माइनस का साइन लगा दोगे। तो साइन कॉस तो हो गया, साइन कॉस के बाद यहां पे आता है टैन। तो अगर आप टैन की बात करेंगे तो टैन पाई प्लस एक्स जब आप करते हैं तो देखिए यहां पे आपने पाई प्लस एक्स किया किसमें, टैन के अंदर, तो टैन रहेगा तो किसमें, टैन में ही रहेगा, उसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन बात अगर क्वाड्रेंट की आप करते हैं तो क्वाड्रेंट क्योंकि थर्ड है और थर्ड क्वाड्रेंट में क्योंकि टैन पॉजिटिव होता है तो यहां पे पॉजिटिव का साइन आएगा, पॉजिटिव का साइन अलग से लगाने की जरूरत है नहीं। ठीक है, चलो बढ़िया। तो साइन कॉस टैन हो गया। साइन कॉस टैन के बाद आता है आपके पास कोसेक। तो यहां पे जब आप लिखते हैं कोसेक पाई प्लस एक्स, तो वापस से आप किस में पहुंचे, हॉरिजॉन्टल एक्सिस से पहुंचे, तो कोसेक किस में रहेगा, कोसेक जो है आपके कोसेक में ही रहेगा, पर क्योंकि आप थर्ड क्वाड्रेंट में पहुंचे हैं और थर्ड क्वाड्रेंट में कोसेक नेगेटिव होता है तो यहां पे एक माइनस का साइन लग जाएगा। साइन कॉस टैन कोसेक हो गया। लास्ट में लास्ट टू जो है ये है पहले आपका पाई प्लस एक्स सेक के अंदर, तो सेक किस में कन्वर्ट होगा सर, आप हॉरिजॉन्टल से मोशन कर रहे हो तो सेक जो है सेक ही रहेगा, पर क्योंकि सर थर्ड क्वाड्रेंट में आपका सेक नेगेटिव होता है इसीलिए आप यहां पे क्या लगा देंगे, एक नेगेटिव का साइन लगा देंगे। सिमिलरली साइन कॉस टेन हो गया तो कॉसेक सेक भी हो गया, लास्ट में बच जाता है कॉट, तो कॉट के अंदर आ गया मान लो पाई प्लस एक्स। तो कॉट के अंदर जैसे ही पाई प्लस एक्स डाला, आप समझ गए होंगे कि सर कॉट तो कॉट ही रहेगा। अब क्योंकि थर्ड क्वाड्रेंट में आपका कॉट पॉजिटिव होता है तो बस नेगेटिव साइन लगाने की जरूरत है नहीं। तो ये हमने किसकी स्टडी कर ली, ये हमने पाई प्लस एक्स की स्टडी कर ली, जिसकी मदद से हम थर्ड क्वाड्रेंट में पहुंचते हैं। फटाफट आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। चलो ठीक है, ले लिया, अच्छी बात है, आ जाओ। तो एक तो थर्ड क्वाड्रेंट में पहुंचने का ये तरीका था, और दूसरा तरीका अभी अपन ने देखा था वो था three pi by two minus x. तो चलो अभी उस तरीके की अपन बात कर लेते हैं। अच्छा, ये तो मालूम है ना कि three pi by two minus x तरीका है थर्ड क्वाड्रेंट में पहुंचने का। यहां पे मैंने आपको बताया था कि आप थ्री पाई बाय टू पे पहुंचे, यानी कि आप इस वर्टिकल एक्सिस पे पहुंचे, वर्टिकल एक्सिस में से एक्स घटाया, देखिए ना ये जो आपकी लाइन होती है ये थ्री पाई बाय टू की होती है। जब आप इसमें से एक्स घटाते हो तो आप यहां पे पहुंच जाते हो, थर्ड क्वाड्रेंट में पहुंच जाते हो। और हमें इसी की स्टडी करनी है three pi by two minus x की। चलो जरा इसकी स्टडी अपन यहां पे कर लें। तो थर्ड क्वाड्रेंट में है तो इतना तो याद होगा कि टैन और कॉट पॉजिटिव है, बाकी के चारों के चारों नेगेटिव है, इतना याद रखना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो कौन सा एंगल है अभी? अभी एंगल जो है अपने पास वो है three pi by two minus x, ये एंगल की अपन बात कर रहे हैं। सबसे पहले हम यहां पे लिखते हैं sine three pi by two minus x. अब पहला सवाल तो आपको यह करना चाहिए कि आप हॉरिजॉन्टल से मोशन कर रहे हैं या वर्टिकल से। तो आपने अभी अभी देखा है कि आपका जो मोशन है वो आपके वर्टिकल एक्सिस से है। अब क्योंकि मोशन आपका वर्टिकल एक्सिस से है तो साइन कन्वर्ट तो होगा और वो भी कन्वर्ट होगा कॉस में, तो साइन कन्वर्ट हो जाएगा आपके किस में, कन्वर्ट हो जाएगा कॉस एक्स में, कोई दिक्कत नहीं। पर क्योंकि आप थर्ड क्वाड्रेंट में हैं, थर्ड क्वाड्रेंट में साइन क्योंकि नेगेटिव होता है और हमेशा किसका साइन लगेगा वो ओरिजिनल रेशियो डिसाइड करता है, उधर वाला डिसाइड नहीं करता। उधर कॉस आया, भले उससे नेगेटिव आता, पर आप उससे डिसीजन मत लीजिएगा, कभी कभार आप गलत हो जाएंगे। हमेशा डिसीजन आप इससे लीजिएगा ओरिजिनली कौन सा रेशियो इधर प्रेजेंट था उससे, ठीक है, हमेशा आप उससे लीजिएगा, ठीक है भाई। साइन हो गई, साइन के बाद आप बात कर लीजिए कॉस की, तो यहां पे हमने डाल दिया cos three pi by two minus x. पूरी दुनिया जानती है कि कॉस कन्वर्ट होता है साइन में। अब क्योंकि थर्ड क्वाड्रेंट की बात चल रही है, कॉस नेगेटिव होता है, तो यहां पे अपन एक माइनस लगा देंगे, ठीक है, साइन कॉस हो गया। अभी बात कर लो जरा टैन की। मान लो यहां पे लिखा है tan three pi by two minus x, tan किस में कन्वर्ट होगा, टैन कन्वर्ट हो जाएगा कॉट में, तो ये बन चुका है आपके पास cot x. And you know that क्योंकि टैन थर्ड क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होता है तो ये पॉजिटिव का कॉट एक्स रहेगा, वो चेंज नहीं होगा। साइन कॉस टैन की बात कर ली हमने, साइन कॉस टैन के बाद हम बात कर लेते हैं कोसेक की। तो यहां पे हम लिखेंगे cosec three pi by two minus x. तो कोसेक कन्वर्ट होता है हमेशा किस में, वो कन्वर्ट हो जाता है सेक में। अब क्योंकि कोसेक के अंदर जो एंगल है वो थर्ड क्वाड्रेंट का है, तो थर्ड क्वाड्रेंट में क्योंकि कोसेक नेगेटिव होता है तो यहाँ पे आप एक माइनस लगा देंगे। क्लियर है? चलो साइन कॉस टैन कोसेक हो गया। अभी अपन बात कर लेते हैं यहाँ पे सेक की, तो हम लिखेंगे sec three by pi two minus x. तो जब आप सेक की बात कर रहे हैं तो सेक किस में कन्वर्ट होगा? सेक कन्वर्ट हो जाएगा आपके कोसेक एक्स में। अब क्योंकि थर्ड क्वाड्रेंट में सेक जो होता है नेगेटिव होता है तो आपने यहां पे माइनस का साइन लगा दिया। Sine cos tan cosec sec, और उसके बाद फाइनली आप यहां पे बात करेंगे cot three pi by two minus x की। अब देखो कॉट किसके जैसा बिहेवियर शो करेगा, तो कॉट बिहेवियर शो करता है टैन जैसा। जैसे टैन कॉट में कन्वर्ट हुआ है तो कॉट किस में कन्वर्ट होगा? कॉट कन्वर्ट हो जाएगा आपके टैन में। अब देखिए यहां पे थ्री पाई बाई टू में से एक्स घटाया, यानी कि आपने कहां पहुंचे? थर्ड क्वाड्रेंट में पहुंचे। थर्ड क्वाड्रेंट में आपका कॉट क्योंकि नेगेटिव होता है तो इसीलिए आप यहां पे, अरे रे माफ कर दो, थर्ड क्वाड्रेंट में क्योंकि कॉट पॉजिटिव होता है इसीलिए आप वहां पे माइनस का साइन नहीं लगाओगे, उसको as it is tan x में आप लिख दोगे। तो इस तरीके से आपने कन्वर्जन्स जो हैं यहां पे कर लिए। इन कन्वर्जन्स को आप ध्यान रखिएगा, कैसे किए हैं मैंने इसको भी आप ध्यान रखिएगा, ये बहुत ज्यादा जरूरी चीज है। क्लियर है सारी चीजें? कहीं कोई डाउट है? नहीं, बढ़िया। तो अभी तो हमने थर्ड क्वाड्रेंट का सफाया कर दिया। थर्ड क्वाड्रेंट में पहुंचने के सिर्फ और सिर्फ यही तरीके थे। पहला तरीका पाई प्लस एक्स में मूव करिए, दूसरा तरीका three pi by two minus x में मूव करिए, और ये पूरा जो डिस्कशन है यहां पे मैंने आपके लिए किया है। चलिए, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में बात कर ली हमने, सेकंड क्वाड्रेंट में बात कर ली हमने, थर्ड क्वाड्रेंट में भी बात कर ली हमने। अब बात बचती है कि हम फोर्थ क्वाड्रेंट में इसी डिस्कशन को कैसे करेंगे। तो बात आती है कि सर फोर्थ क्वाड्रेंट में पहुंचने के क्या-क्या तरीके हैं। सबसे बड़ा इशू तो ये होना चाहिए। जैसे कि सर फर्स्ट क्वाड्रेंट में आप पहुंचे थे, सेकंड में आप दो तरीके से पहुंचे, थर्ड में भी आप दो तरीके से पहुंचे, क्या फोर्थ में भी पहुंचने के दो तरीके हैं? तो हाँ, फोर्थ क्वाड्रेंट में भी पहुंचने के दो तरीके हैं और मैं दोनों तरीके यहां पे आपसे डेप्थ में डिस्कस कर लेता हूं। देखिएगा, पहला तरीका क्या होगा। तो पहला तरीका जो होता है आपके फोर्थ क्वाड्रेंट में पहुंचने का, तो उसको जरा यहां पे देखते हैं। ये एंगल आपको मालूम होगा जीरो होता है, या आपके पास पाई बाई टू होता है, ये पाई होता है, या आपके पास थ्री पाई बाई टू होता है, या आपके पास टू पाई होता है। दो ऑप्शन है, या तो आप इस हॉरिजॉन्टल एक्सिस से पीछे आ जाएं या आप इस वर्टिकल एक्सिस से आगे आ जाएं। अब बच्चे यहां पे एक मिस्टेक करते हैं कि जब वो हॉरिजॉन्टल से पीछे आते हैं तो सब्सट्रैक्शन जीरो से कर देते हैं और वो लिख देते हैं जीरो माइनस एक्स। यहां पे आप गलती कर देंगे। क्यों गलती कर देंगे? जब आपने जीरो में से एक्स घटाया, कायदे से आप एक सर्कल घूम चुके हैं। तो जब आप एक सर्कल घूम चुके हैं, आप रिवॉल्यूशन घूम चुके हैं। देखिए आप कैसे आए थे, आप यहां से आए हैं, यहां से यहां, फिर यहां से यहां। अब यहां से यहां जब आए तो एंगल जीरो लेंगे या एंगल टू पाई लेंगे? भाई जब एक रिवॉल्यूशन पूरा हो जाता है जीरो एंगल तो ले नहीं सकते, एंगल क्या लेना पड़ेगा? एंगल तो आपको टू पाई लेना पड़ेगा। इसीलिए जीरो में से सब्सट्रैक्शन मत करिएगा, सब्सट्रैक्शन करिएगा तो आप टू पाई में से करिएगा। सर टू पाई में से कितना घटाए? भाई एक्स को घटा दो, एंगल तो अननोन है ना। तो इसीलिए पहला तरीका यह है कि आप टू पाई में से घटा दीजिए एक्स को, आप पहुंच जाएंगे किस क्वाड्रेंट में? आप पहुंच जाएंगे अपने फोर्थ क्वाड्रेंट में। दूसरा तरीका क्या है? दूसरा तरीका यह है कि आप थ्री पाई बाई टू में एक्स जोड़ दीजिए। भैया ये तो आपने हॉरिजॉन्टल से मोशन किया, ये कहां से मोशन किया? तो ये आपने हॉरिजॉन्टल एक्सिस से मोशन किया, ठीक है। और दूसरा तरीका ये है कि थ्री पाई बाई टू में एक्स जोड़ दीजिए, यानी कि यहां पे ये जो दूसरा तरीका है, आपने यहां पे थ्री पाई बाई टू में एक्स जोड़ दिया और जैसे ही जोड़ा तो आप कहां पहुंच गए? आप पहुंच गए अपने वर्टिकल एक्सिस पे। कहां पहुंच गए? अपने वर्टिकल एक्सिस पे। तो vertical axis, sorry vertical axis से आपने मोशन किया, लेकिन पहुंचे कहां? पहुंचे तो आप अभी भी फोर्थ क्वाड्रेंट में, पहुंचे आप अभी भी फोर्थ क्वाड्रेंट में, बस मोशन आपने कहां से किया? मोशन आपने किया है वर्टिकल एक्सिस से। तो ये दोनों सिनेरियोज अपने पास बनते हैं और हमें यही दोनों सिनेरियोज पढ़ने हैं। एक पढ़ लेते हैं टू पाई माइनस एक्स और दूसरा पढ़ लेते हैं three pi by two plus x, ठीक है, पढ़ लेते हैं, आ जाओ। अच्छा, अब क्योंकि अपन फोर्थ क्वाड्रेंट में पहुंचे हैं तो हमें इसका आइडिया होना चाहिए कि फोर्थ क्वाड्रेंट में क्या, कौन से रेशियो का क्या साइन होता है। तो all students take coffee, coffee का होता है सी, तो सी से होता है कॉस और कॉस का उल्टा होता है सेक, तो कॉस और सेक जो है वो पॉजिटिव बनता है, बाकी के चारों के चारों रेशियो नेगेटिव बनते हैं। तो ये बात हम लिख लेते हैं यहां पे कि बात अगर आप फोर्थ क्वाड्रेंट की कर रहे हो सर, तो फोर्थ क्वाड्रेंट में आपका कॉस है और जो सेक है, सिर्फ यही दोनों पॉजिटिव बनेंगे, बाकी के चारों के चारों रेशियो जो है वो क्या बनेंगे? वो आपके नेगेटिव बनेंगे। ये हम हंड्रेड परसेंट श्योर हैं। क्लियर है? क्लियर है। चलो सर आगे बताओ। ठीक है भाई, तो अब एक एक करके अपन बात कर लेते हैं। पहले सर कौन से तरीके की बात कर लेते हो? तो पहले मैं बात कर लेता हूं टू पाई माइनस एक्स वाला तरीका। टू पाई माइनस एक्स वाला तरीका यानी कि कौन सी एक्सिस की बात चल रही है? बात चल रही है हॉरिजॉन्टल एक्सिस की, ठीक है। तो हॉरिजॉन्टल एक्सिस में पहला रेशियो क्या होगा? पहला होगा sine two pi minus x. क्या होगा? Sine two pi minus x. Horizontal में क्या रूल सिखाया था मैंने? रेशियो चेंज नहीं होता। अगर शुरू में साइन था तो बाद में भी क्या रहेगा? साइन रहेगा। यानी sine two pi minus x अभी भी क्या रहेगा? अभी भी वो साइन एक्स ही रहेगा। लेकिन क्योंकि फोर्थ क्वाड्रेंट में हो कॉस और सेक ही पॉजिटिव होते हैं, यानी कि यहां पे आपको नेगेटिव लगाना पड़ेगा, क्योंकि ओरिजिनल रेशियो क्या था? वो साइन का था। हमेशा ओरिजिनल को देखिए, बात को नहीं, ठीक है। चलो आ जाओ, साइन हो गया। साइन के बाद आप आते हैं कॉस टू पाई माइनस एक्स में। तो देखिए cos two pi minus x का मतलब ये है कि आंसर तो अभी भी कॉस रहेगा, लेकिन क्योंकि ओरिजिनल रेशियो हमारा कॉस था और कॉस का साइन क्योंकि फोर्थ क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होता है तो यहाँ पे नेगेटिव का साइन तो नहीं लगेगा, पॉजिटिव का ही साइन लगेगा। तो साइन कॉस हो गया। साइन कॉस के बाद आती है किसकी, बाद आती है टैन की। तो यहाँ पे आप लिखेंगे tan two pi minus x. जब आपने यहाँ पे tan two pi minus x लिखा तो रहेगा तो वो टैन नो डाउट, लेकिन टैन कैसा होता है फोर्थ क्वाड्रेंट में? सर नेगेटिव होता है, इसलिए आप यहाँ पे माइनस का साइन लगा दोगे। साइन कॉस टैन, उसके बाद चौथे नंबर पे आता है कौन? चौथे नंबर पे आता है अपने पास कोसेक। अब कोसेक किसके जैसा बिहेवियर शो करता है? तो कोसेक तो आपके साइन के जैसा बिहेवियर शो करता है। तो कोसेक रहेगा तो कोसेक, क्योंकि मूवमेंट है अपने पास हॉरिजॉन्टल एक्सिस से, लेकिन साइन किसका लगाएँगे आप? तो साइन लगाएँगे आप नेगेटिव का, क्योंकि फोर्थ क्वाड्रेंट में आपका कोसेक जो है नेगेटिव होता है। तो देख लीजिए माइनस का साइन लग चुका है। तो साइन कॉस टैन कोसेक हो चुका है। साइन कॉस टैन कोसेक के बाद बच गए दो और, कौन बच गए? एक पाँचवें नंबर का बच गया अपने पास सेक। तो यहाँ पे अपन लिखेंगे sec two pi minus x. तो सेक रहेगा तो सेक, कोई इशू नहीं। डाउट ये है कि सर साइन प्लस का लगाएँ कि माइनस का, तो देख लो भाई सेक तो पॉजिटिव रहता है फोर्थ क्वाड्रेंट में, तो पॉजिटिव रहेगा, नेगेटिव क्यों हिलाना। तो ये पाँच हो गए। अभी छठवें पे आ जाते हैं अपन। छठवां जो होता है sine cos tan cosec sec, और छठवां है अपने पास कॉट, अंदर लिखेंगे टू पाई माइनस एक्स। तो कॉट जो है वो तो कॉट ही रहेगा नो डाउट, कॉट जो है कॉट रहेगा नो डाउट। बात आती है साइन की, फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉट नेगेटिव होता है तो यहाँ पे आपने जो है माइनस का साइन लगा दिया, आंसर जो है आपके पास माइनस कॉट एक्स आ चुका है। इस तरीके से हमने टू पाई माइनस एक्स की स्टडी कर ली। पर सर फोर्थ क्वाड्रेंट में पहुँचने का सिर्फ यही तो तरीका आपने बताया नहीं, एक तरीका आपने और बताया और वो आपने बोला था three pi by two plus x. तो अब जरा उसकी स्टडी कर लेते हैं। तो अगला जो तरीका था अपने पास वो क्या था? वो था अपने पास कि थ्री पाई बाय टू है, आप उसमें एक्स जोड़ दीजिए, है ना, बताया था। तो पहुँचे तो आप किस क्वाड्रेंट में है? फोर्थ में ही है। ये मत सोचना कि किसी और में पहुँच गए, पहुँचे आप अभी भी किस क्वाड्रेंट में है? फोर्थ क्वाड्रेंट में पहुँचे हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला आप क्या लिखोगे? आप लिखोगे sine three pi by two plus x. तो sine three pi by two plus x का मतलब क्या? सर मोशन किससे कर रहे हो? सर मोशन तो आप वर्टिकल एक्सिस से कर रहे हो। सर वर्टिकल एक्सिस में तो चीजें बदल जाती हैं, बिल्कुल सही बात है। साइन किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? साइन कन्वर्ट हो जाएगा कॉस में, नो डाउट। साइन किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? कॉस में। सर बात फोर्थ क्वाड्रेंट की चल रही है तो ओरिजिनली साइन था, तो फोर्थ क्वाड्रेंट में साइन जो होता है नेगेटिव होता है, इसीलिए यहाँ पे माइनस कॉस एक्स लग जाएगा। ठीक है, साइन हो गया। इसके बाद अपन पहुँचते हैं cos three pi by two plus x में। तो कॉस किसमें कन्वर्ट होगा? तो कॉस सर कन्वर्ट हो जाएगा साइन में, लेकिन क्योंकि फोर्थ क्वाड्रेंट है, फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस पॉजिटिव होता है, इसीलिए as it is sine x लिखाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं। साइन हो गया, कॉस हो गया। इसके बाद आप यहाँ पे स्टडी कर लीजिए टैन की, ये होगा tan three pi by two plus x. Tan किसमें कन्वर्ट होता है? तो टैन कन्वर्ट होता है आपके पास किसमें? कॉट में। तो ये बन जाएगा यहाँ पे क्या? ये बन जाएगा यहाँ पे कॉट में, नो डाउट। पर क्योंकि फोर्थ क्वाड्रेंट में टैन नेगेटिव होता है, इसीलिए आप यहाँ पे माइनस का साइन जरूर लगाओगे, है ना। वर्टिकल एक्सिस से मोशन है, चेंज होगा रेशियो।
साइन कॉस टैन, इसके बाद कौन, इसके बाद आपका साइन का उल्टा यानी कि कोसेक, तो ये cosec three by by two plus x बनेगा। अब cosec three pi by two plus x कर रहे हो तो कोसेक चेंज हो जाएगा सेक में, तो ये बन चुका है कितना, ये बन चुका है आपके पास सेक एक्स। क्योंकि आप फोर्थ क्वाड्रेंट में पहुंचे, फोर्थ क्वाड्रेंट में आपका कोसेक नेगेटिव होता है, इसीलिए आप यहां पे माइनस साइन लगा देंगे। तो साइन कॉस टैन कोसेक, इसके बाद आप पहुंच जाओगे सेक पे, तो सेक पे आपने लिख दिया three pi by two plus x. Sec किस में कन्वर्ट होगा, तो सेक कन्वर्ट हो जाएगा आपके कोसेक में। अब क्योंकि फोर्थ क्वाड्रेंट में सेक तो पॉजिटिव होता है, तो लो नेगेटिव का साइन हमने नहीं लगाया। Sine cos tan cosec sec, last वाला रेशियो बच चुका है आपके पास कॉट, तो आप लिख देंगे cot three pi by two plus x. जब आप cot three pi by two plus x करेंगे तो कॉट किस में कन्वर्ट हो जाएगा, कॉट कन्वर्ट हो जाएगा आपके पास टैन में। इतना तो आप जानते हो ना, फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉट नेगेटिव होता है, तो क्योंकि आप यहां पे एक माइनस का साइन लगा दोगे, और इसी के साथ आपका ये जो three pi by two plus x वाला अलाइड एंगल था वो भी यहां पे खत्म होता है। तो क्या हमने सारे क्वाड्रेंट्स की पढ़ाई कर ली? हाँ सर, हमने सारे क्वाड्रेंट्स की पढ़ाई कर ली है, कोई भी क्वाड्रेंट हमने नहीं छोड़ा। तो क्या सारे के सारे अलाइड एंगल हो गए? हाँ सर, ऑलमोस्ट सारे, ऑलमोस्ट क्या, हमको तो ऐसा लग रहा है सर सारे के सारे अलाइड एंगल हो गए। सर एक बार आप लिस्ट लिख दो ना सारे के सारे अलाइड एंगल का, जिससे अपन आइडेंटिफाई कर पाए कि कौन सा कहां है, कैसा है और कब लगाना है। तो एक बार छोटा सा लिस्ट लिख देता हूं। सबसे पहले हमने शुरुआत की थी माइनस एक्स से, ठीक है, याद रखिएगा माइनस एक्स में मैंने क्या बताया था। माइनस एक्स के बाद मैंने आपको पढ़ाया था pi by two minus x. इस अच्छा इन इससे अपन मालूम है माइनस एक्स से कौन से क्वाड्रेंट में पहुंचता है, आपको आइडिया है? जब मैंने माइनस एक्स करा था तब मैंने आपको क्वाड्रेंट का आइडिया नहीं दिया था, या दिया था? सर आपने एक डायग्राम तो हमें समझाने की कोशिश की थी कि मान लीजिए ये कुछ ऐसा है तो माइनस में एंगल है, सर माइनस में एंगल है मतलब एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन, तो माइनस में अगर एंगल है तो बेसिकली आप इस तरीके से घूम सकते हो, और जब आप इस तरीके से घूमते हो तो देखिए ये एंगल जीरो था, जीरो में से एक्स घटा के माइनस एक्स, यानी कि बेसिकली आप पहुंचे कहां पे थे, पहुंचे आप फोर्थ क्वाड्रेंट में थे। तो माइनस एक्स का मतलब होता है कि बेसिकली आप कौन से क्वाड्रेंट में पहुंचते हैं, आप फोर्थ क्वाड्रेंट में पहुंचते हैं, ठीक है। मतलब स्टडी आपको फोर्थ क्वाड्रेंट जैसी करनी है, पर वहां पे इतना कंफ्यूजन नहीं था, मैंने आपको डायरेक्ट रिजल्ट दिए थे तो उनको जरा आप ध्यान रखिएगा, आपको कहीं परेशानी नहीं होगी। अच्छा, उसी सिलसिले के बाद pi by two minus x किया था। Pi by two minus x से हम पहुंचे थे कहां पे, हम पहुंचे थे फर्स्ट क्वाड्रेंट में, याद होगा, उसके लिए डिटेल में स्टडी करवाई थी। ऑल्दो मैंने बताया था कि pi by two minus x आपने कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स के नाम पे क्लास टेंथ में पढ़ाई कर ली थी, इनफैक्ट आप में से काफी लोगों को याद भी होगा। इसके बाद हम तीसरे पे पहुंचे थे, pi by two minus x के बाद हम तीसरे पे पहुंचे थे कहां पे, हम पहुंचे थे सेकंड क्वाड्रेंट में। सेकंड क्वाड्रेंट में एक तरीका था पाई माइनस एक्स से पहुँचने का और एक तरीका था, यानी कि ये तो हो गया हॉरिजॉन्टल एक्सिस से, और एक तरीका था pi by two plus x से पहुँचने का, इससे भी अपन सेकंड क्वाड्रेंट में पहुँच गए। इसके बाद हमने पांचवी स्टडी की कि हमने बोला कि पाई प्लस एक्स कर दो, इससे हम थर्ड क्वाड्रेंट में पहुँच गए। एंड फाइनली हम छठवें तरीके पे पहुँचे थे जहाँ पे हमने पाई प्लस एक्स करवा दिया था, फिर हमने pi by two plus x करवा दिया था। नहीं नहीं, pi by two plus x नहीं करवाया था, हमने बोला था three pi by two minus x करिए, फिर भी आप थर्ड क्वाड्रेंट में पहुँच जाएँगे। तो एक ये हो गया। अच्छा, इसके बाद कौन सा पढ़ा था सेवेंथ में? सेवेंथ में अपन ने जो अलाइड एंगल पढ़ा था वो हमने पढ़ा था, ये सब तो हो गया ना। सेवेंथ में अपन ने पढ़ा था कि आप जो है टू पाई में से एक्स घटाइए, फिर भी आप फोर्थ क्वाड्रेंट में रहेंगे। एंड फाइनली आपने एक और पढ़ा एट्थ नंबर पे, जिसमें आपने क्या किया था, फोर्थ क्वाड्रेंट में पहुँचने के लिए three pi by two plus x करा था, फिर आप फोर्थ क्वाड्रेंट में पहुँच गए थे। तो ये हमने डिटेल में सारे स्टडी कर लिए। क्या सर इनके अलावा भी allied angles होते हैं? तो बिल्कुल infinite number of allied angles हैं, पर इतने पढ़ने से ऑलमोस्ट काम बन जाएगा। बस एक और ऐड कर देता हूँ जिससे सीख लो, फिर आप सारे ही क्वेश्चन कर पाओगे। कौन सा ऐड कर रहे हो सर? तो नाइन्थ नंबर पे मैं आपसे इंट्रोड्यूस करवा देता हूँ एक लास्ट अलाइड एंगल को, जिसको कहते हैं हम टू पाई प्लस एक्स। क्या कहते हैं हम? हम इसको कहते हैं टू पाई प्लस एक्स। ये लास्ट है, इसके बाद में allied angles नहीं है। तो आप पूछेंगे सर ये जो टू पाई प्लस एक्स आपने करवाया ये कौन सा अलाइड एंगल है और इसकी स्टडी कैसे करें और इसकी मदद से हम कौन से क्वाड्रेंट में पहुँचे, ये सवाल आपके मन में होंगे, है ना। तो एंगल कौन सा है? एंगल है अपने पास टू पाई प्लस एक्स। तो जरा इसको समझते हैं, ठीक है। देखिए ये जीरो है, ये पाई बाय टू है, ये आपके पास पाई है, ये आपके पास थ्री पाई बाय टू है और ये आपके पास टू पाई है। आप टू पाई प्लस एक्स कर रहे हैं, भाई टू पाई प्लस एक्स कर रहे हो, पहले तो टू पाई पे पहुँचे होगे ना। टू पाई पे पहुँचने के लिए आप एक गोल घूमे होंगे, यानी कि एक रेवोल्यूशन आपने किया होगा, और इसमें आपने एक्स करा, यानी कि आप कुछ यहाँ पे पहुँचे होंगे। आप एक्चुअली पहुँच चुके हैं कौन से क्वाड्रेंट में? आप एक्चुअली पहुँच चुके हैं फर्स्ट क्वाड्रेंट में। जब आप टू पाई प्लस एक्स करते हैं तो आप कौन से क्वाड्रेंट की बात करते हैं? आप बात करते हैं अपने फर्स्ट क्वाड्रेंट की। इस बात को समझ लीजिए, यानी कि पूरी स्टडी आपकी फोकस्ड होगी किस पे? फर्स्ट क्वाड्रेंट पे। सर ये तो बहुत आसान कर दिया आपने, मालूम है क्यों आसान कर दिया? जैसे ही टू पाई प्लस एक्स मैंने किया, हम फर्स्ट क्वाड्रेंट में पहुँचे और फर्स्ट क्वाड्रेंट में जितने भी एंगल्स होते हैं वो सब के सब क्या होते हैं? पॉजिटिव होते हैं। शुरुआत किससे करी थी हमने? ऑल से। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में सब पॉजिटिव होते हैं। लो भाई हो गई बात खत्म। तो अगर हम यहाँ पे लिखते हैं, और एक और बात, टू पाई प्लस एक्स कर रहे हैं, यानी कि कौन से एक्सिस से मोशन कर रहे हैं हम? एक्सिस जो है हमारा हॉरिजॉन्टल एक्सिस है। तो बस कर लो स्टडी। यहाँ पे आपने मान लो बोल दिया sine two pi plus x, तो sine two pi plus x आपको क्या आंसर देगा? सर हॉरिजॉन्टल एक्सिस है, हॉरिजॉन्टल एक्सिस में तो चेंज होता नहीं है सर, हमें आंसर साइन मिल जाएगा। और फर्स्ट क्वाड्रेंट में तो पॉजिटिव है सब के सब, तो नेगेटिव की बात तो कहीं पे होगी नहीं। तो साइन हो गया। साइन के बाद मान लो आप स्टडी करते टू पाई प्लस एक्स, मान लीजिए कॉस के अंदर आपने टू पाई प्लस एक्स डाल दिया होता आंसर अभी भी क्या मिलता? आंसर अभी भी आपको क्या मिलता? कॉस एक्स मिलता, नेगेटिव की बात ही नहीं। साइन कॉस के बाद अगर आप टैन में बात करोगे तो आंसर अभी भी क्या मिलेगा? आंसर अभी भी आपको टैन मिलेगा। अच्छा ये समझ पा रहे हो ना, सेम टू सेम क्यों मिल रहा है? क्योंकि मोशन अपना हॉरिजॉन्टल एक्सिस से है। साइन कॉस टैन के बाद आप यहां पे बात कर लीजिए कोसेक की, अगर cosec two pi plus x लिखते तो आंसर अभी भी आपको कितना मिलता? अभी भी आंसर आपको कोसेक एक्स ही मिलेगा। साइन कॉस टेन कोसेक के बाद अगर आप सेक की बात करते, यहां पे टू पाई प्लस एक्स लिखते तब भी आंसर कितना मिलता? आंसर अभी भी आपको सेक एक्स मिलता। And finally sine cos tan cosec sec के बाद अगर आप कॉट की बात करते, आंसर अभी भी आपको कितना मिलता? आंसर अभी भी आपको कॉट एक्स मिलता। ये लास्ट अलाइड एंगल था। इतनी सारी चीजें अगर आप ध्यान लिख लेंगे तो आपके allied angles के क्वेश्चन बन जाएंगे, ठीक है। लेकिन सिर्फ अलाइड एंगल पढ़ने से आपके ट्रिग्नोमेट्री सॉल्व नहीं होगी, आपको इसके अलावा भी कुछ चीजें पढ़नी होंगी। कौन सी चीजें पढ़नी होंगी जरा मैं वो आपको इंट्रोड्यूस करवा देता हूं। देखिए, तो अलाइड एंगल तो आपने पढ़ लिया। अलाइड एंगल के बाद जो एक टॉपिक आपको पढ़ना पड़ता है, आप इसको बुलाते हैं पीरियोडिक फंक्शन। आपको याद होगा मैंने इसे पहले फंक्शन चैप्टर पढ़ाया था। फंक्शन चैप्टर में मैंने इस टॉपिक को इंट्रोड्यूस नहीं करवाया था, पर आज करवाता हूं कि पीरियोडिक फंक्शन आखिरकार चीज क्या होती है। देखिए, पीरियोडिक फंक्शन का मतलब यह होता है कोई ऐसा फंक्शन जो समय समय या कुछ वैल्यूज के बाद रिपीट करना चालू कर दे। जैसे कि आपको याद है क्लास नाइन्थ में जब आपने पेंडुलम पढ़ा था, तो पेंडुलम के बारे में जब आपने चीजें पढ़ी थी तो आपको बताया गया था कि motion of pendulum is a periodic motion. Periodic motion मतलब वो मोशन होता था जो कुछ समय के बाद रिपीट करे। अब देखो फंक्शन क्या होता है जिसमें आप इनपुट डालते हो, तो अगर पीरियोडिक फंक्शन शब्द में इस्तेमाल कर रहा हूं तो इसका मतलब वो होता है एक ऐसा फंक्शन जिसमें वैल्यूज डालने के बाद कुछ ऐसी वैल्यूज आए जिसके बाद वो फंक्शन रिपीट होने लगे, मतलब सेम वैल्यूज देने लगे। तो जो साइन फंक्शन या कॉस फंक्शन या टैन या कोसेक या सेक, जितने भी Trigonometric Functions होते हैं ये आपके पीरियोडिक फंक्शंस होते हैं। इन फंक्शंस की खास बात यह होती है कि ये फंक्शन थोड़े समय बाद खुद को रिपीट करने लगते हैं, यानी कि सेम वैल्यू देने लगते हैं। अब ये काम कैसे होता है इसको जरा समझो, आपको बातें समझ में आएंगी। जैसे कि मान लीजिए मैं लिखता हूं साइन फंक्शन के बारे में, मैंने यहां पे लिखा साइन 30 डिग्री, तो आप आंसर बोलेंगे कि सर साइन 30 डिग्री जो है वन बाई टू होता है, बिल्कुल सही बात है। यहीं पे मैं आपसे लिख दूं कि साइन 390 डिग्री, क्या लिख दिया मैंने? साइन 390 डिग्री। पहली दिक्कत तो ये हो गई कि क्वेश्चन देख के ही हम कंफ्यूज हो गए कि इसको सॉल्व कैसे करेंगे। तो पहले इसको सॉल्व करते हैं। अंदर क्या है? 390 है, तो आप बोलोगे कि यार जो 390 है ना, इसको 360 डिग्री प्लस 30 डिग्री लिख दो। क्या लिख दो? 360 डिग्री प्लस 30 डिग्री।
अच्छा, इसको जैसे ही 360 प्लस 30 लिखा तो आप ये तो जानते हैं कि 360 डिग्री का मतलब क्या होता है। 360 डिग्री का मतलब होता है 2 पाई। क्या मतलब होता है 360 डिग्री का? 2 पाई। तो बेसिकली यहां पे क्या हो गया, यहां पे हो गया साइन 2 पाई प्लस 30 डिग्री। हुआ या नहीं हुआ? सर हुआ, बिल्कुल, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, अभी थोड़ी देर पहले allied angles पढ़ाए थे आपको, साइन 2 पाई प्लस एक्स पढ़ाया था। क्या होता था उसमें? उसमें यह होता था जब आप साइन 2 पाई प्लस एक्स करते हो तो आपका आंसर कितना मिलता है? आपको आंसर साइन एक्स मिलता है, अभी बताया था। तो यहां पे 2 पाई प्लस 30 है तो आपको आंसर कितना मिलेगा? आपको आंसर साइन 30 डिग्री मिलेगा। अच्छा एक बात बताओ, साइन 30 डिग्री क्या होता है? सर वन बाई टू होता है, कोई परेशानी नहीं। यानी कि आपने ये देखा साइन 30 डिग्री पे भी आंसर वन बाई टू था, जब 390 डाला तब भी आंसर क्या हुआ, वन बाई टू आया। यानी फंक्शन ने खुद को क्या किया, रिपीट किया। अब बात यह आती है कि सर उसने खुद को कितने समय बाद रिपीट किया। तो देखो ये जो 390 है ये एक्चुअली 360 प्लस 30 है। क्या है ये? 360 प्लस 30, यानी कि फंक्शन में जब आपका इनिशियल वैल्यू 30 था उसमें जब आपने 360 ऐड किया ना तो उसने सेम, सेम वैल्यू दी। यहां पे मान लो, मान लो यहां पे ऐसा लिखा रहता साइन 60 डिग्री, तो आप क्या आंसर करते कि सर साइन 60 डिग्री जो होता है वो रूट थ्री बाई टू होता है, ठीक है ना। अच्छा यहीं पे मैं लिख देता अंदर साइन 420 डिग्री, तब भी मालूम है आपका आंसर क्या आता? सर आपका आंसर आता रूट थ्री बाई टू। मालूम है क्यों? क्योंकि जो 420 है वो एक्चुअली कैसे मिलता है, वो मिलता है 360 डिग्री प्लस 60 डिग्री से। कैसे मिलता है? 360 डिग्री प्लस 60 डिग्री करने से आपको रूट थ्री बाई टू मिलता है। आंसर सेम हुआ, क्यों? 360 डिग्री आपने ऐड किया, एक पर्टिकुलर इंटरवल के बाद वो रिपीट हुआ। इस टाइप के फंक्शन कहलाते हैं आपके पीरियोडिक फंक्शन। बात यह आती है कि हर फंक्शन का पीरियड, पीरियड का मतलब होता है कि कितने समय बाद, अब क्योंकि फंक्शन है तो कितनी वैल्यू के बाद। जैसे कि आपने ये देखा कि साइन में जो है ना 360 डिग्री या फिर 2 पाई के बाद रिपीटेशन होता है। साइन में क्या देखा, 360 डिग्री या 2 पाई एंगल के बाद क्या होता है, रिपीटेशन होता है। 2 पाई मतलब रेडियन में अपन बात कर रहे हैं। ठीक है सर, बिल्कुल सही बात आप बोल रहे हैं, कोई दिक्कत तो है नहीं इसमें। तो यहां पे हम कहते हैं कि साइन फंक्शन का जो पीरियड है, क्या है, साइन फंक्शन का जो पीरियड है वो है 2 पाई। क्या बुलाते हैं हम, साइन फंक्शन का जो पीरियड है वो है 2 पाई। इनफैक्ट साइन का ही नहीं, अगर आप बात करें कॉस का, तो कॉस फंक्शन का जो पीरियड है वो भी कितना है, वो भी 2 पाई है। अगर आप बात साइन कॉस टैन की बात करें तो टैन फंक्शन का जो पीरियड है ये 2 पाई नहीं होता, ये पाई होता है, इसको याद रखिएगा। टैन फंक्शन का पीरियड बदल जाता है, वो 2 पाई नहीं, वो पाई होता है। अच्छा, साइन का उल्टा कौन होता है? साइन का उल्टा होता है कोसेक। अगर आप कोसेक के पीरियड की बात करेंगे तो देखिए कोसेक वही बिहेवियर शो करेगा जो साइन करेगा। भाई साइन का पीरियड 2 पाई था तो कोसेक का पीरियड भी कितना होता है, कोसेक का पीरियड भी 2 पाई होता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अच्छा, कॉस का उल्टा सेक होता है, सेक का पीरियड क्या होता है, तो सेक का पीरियड भी 2 पाई होता है, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। अच्छा, टैन का उल्टा कौन होता है, तो टैन का उल्टा कॉट होता है।
कॉट का पीरियड भी कितना होता है मालूम है? कॉट का पीरियड पाई होता है, क्योंकि टैन का उल्टा है, टैन का पाई है तो कॉट का भी कितना होगा? पाई होगा। ये खास बात होती है आपके पीरियोडिक फंक्शन की, इसको ध्यान रखिएगा, इसको इनफैक्ट स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत काम की चीज है, समय के साथ इस पे बहुत सारा डिस्कशन और होगा। चलिए इसके थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। यहां पे आपसे मैंने बात करी है पीरियोडिसिटी ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, तो यही बात मैंने पहले कर ली कि अलग-अलग ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की क्या पीरियोडिसिटी होती है, इसको कहते हैं पीरियोडिसिटी, कितने समय बाद वो रिपीट करते हैं। सर ये पीरियोडिक फंक्शन जो आपने पढ़ाया, इसका यूजफुलनेस क्या है हमारे सिलेबस में, ये हमें क्यों काम आता है? तो देखिए मैंने यूजफुलनेस बताया कि आपको मान लीजिए साइन 390 डिग्री निकालना था, तो आप साइन 390 में परेशान नहीं होंगे, आप बोलेंगे यार साइन 390 का मतलब समझते हो तुम, उसका मतलब है 360 प्लस 30, और 360 प्लस 30, 360 में कुछ भी जोड़ो आंसर सेम आएगा, यानी कि आप बोलोगे कि आंसर हमें साइन 30 मिलेगा। क्यों मिलेगा हमें आंसर? क्योंकि वो पीरियोडिक फंक्शन है जिसका पीरियड 2 पाई है, 2 पाई पीरियड मतलब 360 डिग्री है उसका पीरियड, तो बात खत्म, answer sine 30 degree, again answer कितना मिल जाएगा? 1/2 मिल जाएगा। ये फायदा होता है पीरियोडिक फंक्शन होने का। टेंशन मत लो, इससे बहुत डिटेल डिस्कशन करने वाले हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस अपन करने वाले हैं टाइम के साथ, ठीक है। इसके बाद मतलब ये जो वैल्यूज ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन आपको मैं पढ़ा रहा हूं एट अलाइड एंगल, इसके बाद हम पढ़ने वाले हैं बहुत सारे ऐसे फंक्शन जहां पे पीरियोडिसिटी का काम आएगा। तो जब मैं उन क्वेश्चंस का मैं आपको सोल्यूशन दूंगा ना, तब आप इस चीज को और अच्छे तरीके से समझ जाओगे। तो अभी इतना टेंशन इसके बारे में नहीं लेना है, सिर्फ अलाइड एंगल अपने को सीखना है। तो ये जो पर्टिकुलर वीडियो है इसमें लास्ट चीज पढ़ लो, इवन एंड ऑड फंक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए इवन फंक्शन क्या होता है और ऑड फंक्शन क्या होता है। तो इवन फंक्शन वो फंक्शन होता है जो नेगेटिव वैल्यू डालने पे भी सेम आंसर दे और जो पॉजिटिव वैल्यू डालने पे भी सेम आंसर दे। बहुत सिंपल एग्जांपल दे रहा हूं मैं आपको। जैसे कि आप लिखते हैं f x is equal to x square, क्या है? F x is equal to x square. अगर आप यहां पे मान लीजिए माइनस एक्स डाल देंगे तो क्या होगा, आप माइनस एक्स का होल स्क्वायर करेंगे, आंसर कितना मिलेगा, एक्स स्क्वायर मिलेगा। यानी हमें यह देखने को मिला कि हमारा एफ एक्स जो है वो इक्वल है एफ ऑफ माइनस एक्स के। क्या देखा हमने कि हमारा एफ एक्स जो है वो इक्वल है एफ ऑफ माइनस एक्स के। ऐसा ही फंक्शन कहलाता है इवन फंक्शन। एग्जाम्पल देता हूं मैं आपको। मान लीजिए आपका फंक्शन वापस से एक्स स्क्वायर है, मैंने इसमें माइनस टू डाल दिया तो आंसर क्या मिला, माइनस टू की पावर स्क्वायर, आंसर क्या मिला, प्लस का फोर। आपने यहां पे टू डाल दिया, आपने टू का स्क्वायर किया, आपको आंसर क्या मिला, चार मिला। यानी माइनस डालने पे भी चार, प्लस डालने पे भी चार। इस टाइप का फंक्शन कहलाता है आपका even function. Even function sir आप हमें क्यों पढ़ा रहे हो? तो हमने ट्रिग्नोमेट्री में भी कुछ ऐसे फंक्शन देखे हैं जो कि इवन होते हैं, जैसे कि आपका कॉस फंक्शन।
अगर कॉस फंक्शन की बात करते हो तो कॉस में अगर माइनस डालते हो ना, कॉस सी से बनता है और सी होता है कंज्यूम, तो माइनस को खा जाता है। आंसर कितना देता है? आंसर आपको कॉस एक्स देता है। तो कॉस फंक्शन जो है वो एक्चुअली आपका इवन फंक्शन है। क्या है आपका? इवन फंक्शन, ठीक है। समझे समझे इवन फंक्शन क्या होता है? जो माइनस को खा जाए, जैसे कि एक्स स्क्वायर वो माइनस को खा जाता है, तो कॉस जो है तुम्हारा इवन फंक्शन है। अगर आप इसको ऐसे समझिए, आप बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए इसको ऐसे समझ सकते हैं। यहां पे देखिएगा, मान लीजिए मैंने लिखा cos of minus sixty degree, तो आप ये माइनस के लिए परेशान नहीं होंगे, आप बोलेंगे माइनस है हटाओ भाई, कॉस इवन फंक्शन है, तो आप आंसर बोल दोगे कि ये कॉस सिक्सटी हो जाएगा, आंसर बन जाएगा आपके पास कितना, वन बाई टू। ये फायदा होता है इवन फंक्शन पढ़ने का, हम नेगेटिव से परेशान नहीं होते। तो इवन तो हो गया। अब ये ऑड फंक्शन क्या होता है? तो ऑड फंक्शन, अच्छा कॉस के अलावा कोई इवन फंक्शन है? तो हाँ, कॉस का उल्टा कौन होता है? सेक होता है। तो सेक जो होता है वो भी माइनस को कंज्यूम कर लेता है और आंसर आपको क्या देता है? सेक एक्स देता है। वो भी एक इवन फंक्शन है। क्या है? वो भी एक इवन फंक्शन है। तो इस टाइप के फंक्शन इवन होते हैं। दो आपके इवन फंक्शन है, कॉस है और एक सेक है। ये दोनों के दोनों क्या है? ये दोनों के दोनों आपके इवन फंक्शन है। इसको जरा आप ध्यान रख लीजिएगा, हमेशा ध्यान रखिएगा, कभी भी इसको आप प्लीज मत भूलिएगा कि sec is also an even function, cos is also an even function. चलिए बहुत बढ़िया, तो सेक और कॉस क्या है? आपके इवन फंक्शंस हैं। तो ऑड फंक्शन क्या है? तो सुन लो, ऑड फंक्शन की अगर मैं बात करूं तो एक बेसिक एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे एफ एक्स बराबर एक्स क्यूब, ठीक है, इसकी बात कर लेते हैं। मान लीजिए आपने इसमें माइनस एक्स डाल दिया तो क्या होगा? माइनस एक्स का होल क्यूब होगा। माइनस एक्स के होल क्यूब का मतलब है, आप जानते हो माइनस पे जब होल क्यूब चढ़ाते हो तो माइनस बाहर आ जाता है और आंसर क्या मिलता है? माइनस एक्स क्यूब मिलता है। तो यहां पे हमें यह देखने को मिला, एकदम ध्यान से देखना, कि हमारा f ऑफ माइनस एक्स जो है हमें माइनस एक्स क्यूब मिला। एक्स क्यूब तो हमारे पास एफ एक्स है, यानी माइनस डालने पे हमें माइनस ऑफ एफ एक्स मिला। इस टाइप का जो फंक्शन होता है ना वो ऑड फंक्शन होता है, यानी जो माइनस को बाहर फेंक दे, जो क्या करे, माइनस को बाहर फेंक दे, अंदर ना रखे। एग्जाम्पल समझो, जैसे कि मैंने लिखा एफ एक्स बराबर एक्स क्यूब, आपने टू डाला, आपको आंसर क्या मिला? आपको आंसर मिला टू का क्यूब यानी कि एट। यहीं पे आपने माइनस टू डाला तो आपको माइनस टू का होल क्यूब कितना मिला? आपको माइनस एट मिलता है। देखिए पॉजिटिव डालने पे पॉजिटिव आंसर, नेगेटिव डालने पे नेगेटिव आंसर। इस टाइप के फंक्शन कहलाते हैं आपके ऑड फंक्शन। क्या ट्रिग्नोमेट्री में ऐसा कोई फंक्शन है? देखो ऑड फंक्शन समझना ऐसे है कि इवन फंक्शन क्या करता था? माइनस को कंज्यूम कर लेता था, खा जाता था। ऑड फंक्शन वो फंक्शन है जो माइनस को बाहर फेंक देता है, थूक देता है, ऐसा समझ लो, वो कंज्यूम नहीं करता। कैसे? जैसे कि सेक, साइन, साइन के अंदर अगर आप माइनस डालते हैं ना तो माइनस को बाहर भेज देता है, आंसर देता है माइनस साइन एक्स। ये बन गया आपका कौन सा फंक्शन? ऑड फंक्शन, ठीक है, ये है ऑड फंक्शन।
मान लीजिए साइन की जगह आप दूसरा एग्जांपल यूज कर लेते हो टैन। अगर टैन के अंदर भी नेगेटिव डालते हो ना, नेगेटिव बाहर आ जाता है। ये भी कौन सा फंक्शन है? ये भी आपके पास ऑड फंक्शन है। साइन का उल्टा कौन? कोसेक। कोसेक भी कौन सा फंक्शन है? आपका ऑड फंक्शन है। और टैन का उल्टा कॉट, कॉट भी कौन है? आपका ऑड फंक्शन है। तो ये डिस्कशन था इवन और ऑड फंक्शंस के बारे में, इनको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, कभी कभार आपके एग्जाम में काम आ जाते हैं। और इस पर्टिकुलर वीडियो में सिर्फ इतना ही था। हमने डिस्कस कर लिया अलाइड एंगल को, हमने डिस्कस किया पीरियोडिक फंक्शन को, हमने डिस्कस की उनकी पीरियोडिसिटी, और हमने डिस्कस किया इवन और ऑड फंक्शन। आई होप आपको कंटेंट क्लियर है। बाकी अगर कहीं वीडियो में थोड़ी सी मिस्टेक वगैरह कहीं हो गई हो तो आप डेफिनेटली उसको कमेंट बॉक्स में पिन अप कीजिएगा, मैं उसको डेफिनेटली रिप्लाई करूंगा कि हाँ इसकी जगह करेक्शन क्या होना चाहिए। मैंने इंश्योर किया है कि कहीं कोई मिस्टेक ना हो, फिर भी हो गई हो तो जरूर आप उसको कमेंट बॉक्स में डालिएगा। That's all for this video. Last में आप Magnet Brains की वेबसाइट के बारे में जान लीजिए, वो प्लेटफॉर्म जहां पे एजुकेशन कंप्लीटली फ्री है। तो आपको क्या करना है, आपको वेबसाइट खोलनी है कैसे, तो गूगल क्रोम पे जाइएगा, टाइप करिएगा W W W dot magnet brains dot com, website खुलेगी। वेबसाइट पे आते ही सीबीएसई इंग्लिश में क्लास 11 को सेलेक्ट करिएगा, आपके सामने क्लास 11 के वीडियोस आ जाएंगे। मान लो मैथ्स पढ़ना है तो वॉच नाउ पे क्लिक करो, आप मैथ्स के जितने भी वीडियोस हैं उन पे क्लिक करिएगा, आप उसको पढ़ सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट है, टेंशन मत लो, कहीं पे भी आपको पेमेंट करने की जरूरत नहीं है। तीन काम जरूर करने हैं, like, share and subscribe. Share करना जरूरी है क्योंकि एजुकेशन फ्री है, जितने दूर, दूर तक ये बात जाएगी उतना ही अच्छा ये होगा। बाकी कमेंट करना भी जरूरी है, अच्छा अच्छा कमेंट करोगे यार तो मोटिवेशन होता है। कहीं पे गलती हो जाती है वीडियो में, मैं समझता हूँ लॉन्ग वीडियो है, कॉन्सेप्ट बहुत सारे बताने रहते हैं, कहीं ना कहीं सिली मिस्टेक, कहीं ना कहीं कैलकुलेशन एरर होगा, बिल्कुल होगा। तो अगर कहीं पे हो तो आप डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में पिन आउट कीजिए, उसको मैं जरूर रिप्लाई में आंसर करूंगा कि हाँ ये पर्टिकुलर चीज गलत है, इस चीज की जगह ये होना चाहिए। That's all for this video. I hope कि आपको सारी चीजें समझ में आई होंगी। अगली वीडियो जो होगी वो बेस्ड होगी हमारे इस टॉपिक में जो कॉन्सेप्ट पढ़ा है इन्हीं कॉन्सेप्ट के क्वेश्चन पे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Stay tuned at Magnet Brains for further content.